बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करो। बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करो। टूट जाता है शीशा पत्थर की चोट से, टूट जाए पत्थर ऐसा शीशा तलाश करो। नमस्कार दोस्तों, happy study zone में आपका स्वागत है। और आज हम देखने वाले हैं Jharkhand gk का एक ज़बरदस्त एपिसोड, जिसमें हम सारी चीज़ों को बहुत ज़बरदस्त एक्सप्लेनेशन के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए आज का हम सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट होगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। और ये सेशन उन सारे स्टूडेंट के लिए बहुत ज़बरदस्त है जो कि झारखंड JSSC CGL की तैयारी कर रहे हैं या जेएसएससी से रिलेटेड कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का सेशन। और आज का पहला क्वेश्चन है, झारखंड में चुआर विद्रोह कहाँ हुआ था? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मानभूम में हुआ था। अगर हम चुआर विद्रोह की बात करते हैं तो सत्रह सौ उनहत्तर से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक ये चला था, अठारह सौ पाँच ईस्वी तक। शुरुआत की बात करें तो ये बड़ा भूम और घाटशिला में हालांकि शुरुआत हुआ था, लेकिन आगे चलकर ये मानभूम में और पंचेत में फैल गया था, ठीक है। नेतृत्वकर्ता की बात की जाए तो बहुत सारे नेतृत्वकर्ता थे, उनमें से प्रमुख थे रघुनाथ महतो, उसके बाद श्याम गंजम और जगन्नाथ पातर, जगन्नाथ पातर। दमनकर्ता की बात करें तो दमनकर्ता दो था इसमें, एक था लेफ्टिनेंट गुडियर और मेजर क्राफ्ट, ये दो यहाँ पर दमनकर्ता थे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, मानभूम। अगर हम बात करते हैं ढालभूम में कौन सा विद्रोह हुआ था, तो ढाल विद्रोह हुआ था, ढाल विद्रोह हुआ था। कब से कब तक हुआ था आपको पता होना चाहिए, सत्रह सौ सड़सठ से सतहत्तर तक, यानी कि ये दस वर्षों तक चला था, ठीक है। नेतृत्वकर्ता की बात करें तो नेतृत्वकर्ता कौन थे? जगन्नाथ ढाल थे, जगन्नाथ ढाल इसके नेतृत्वकर्ता थे। दमन की बात करते हैं, दमनकर्ता की बात करते हैं तो लेफ्टिनेंट रूक और कैप्टन मार्गन ढाल विद्रोह के क्या थे? दमनकर्ता थे, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि संथाल परगना में कौन-कौन सा विद्रोह हुआ था, तो सबसे पहले है पहाड़िया विद्रोह। हम पहाड़िया विद्रोह की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ अस्सी तक हुआ था। इसका नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो दो नेतृत्वकर्ता थे, एक तो रानी सर्वेश्वरी जो कि महेशपुर के रानी थे और एक जगन्नाथ देव का भी नाम आता। लेकिन महत्वपूर्ण रूप से याद रखिएगा रानी सर्वेश्वरी पहाड़िया विद्रोह के नेतृत्वकर्ता। दमनकर्ता अगर पूछ लिया जाए कि पहाड़िया विद्रोह के दमनकर्ता कौन थे, तो याद रखिएगा दमनकर्ता कौन थे? क्लीवलैंड थे, क्लीवलैंड, ठीक है। उसके अलावा संथाल परगना में और भी विद्रोह हुआ था जिसमें से प्रमुख है संथाल विद्रोह। संथाल विद्रोह भी हुआ था जो कि अठारह सौ पचपन से छप्पन तक चला था, आपको पता होगा। और इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? सिद्धू कान्हू। सिद्धू कान्हू मुख्य रूप से इसके नेतृत्वकर्ता थे और साथ दे रहे थे चांद और भैरव भी, ठीक है। अगर दमनकर्ता पूछ लिया जाए कि संथाल विद्रोह के दमनकर्ता कौन थे, तो याद रख सकते हैं कौन थे? कैप्टन अलेक्जेंडर, कैप्टन अलेक्जेंडर थे। इसके अलावा और हम बात करते हैं तो तीसरे नंबर पे यानी कि संथाल परगना में और कौन सा विद्रोह हुआ था, तो एक खरवार विद्रोह भी हुआ था। खरवार विद्रोह, खरवार विद्रोह की बात करें तो ये कब हुआ था, तो अठारह ईस्वी में हुआ था। नेतृत्वकर्ता की बात की जाए तो नेतृत्वकर्ता कौन थे? भागीरथ मांझी इसके नेतृत्वकर्ता थे। इसी बीच अगर हम तमाड़ विद्रोह की भी बात कर लें तो तमाड़ विद्रोह कब से कब तक हुआ था तो पता होना चाहिए सत्रह सौ बिरासी से अठारह सौ सात ईस्वी तक हुआ था। नेतृत्वकर्ता की बात करें तो विष्णु मानकी और मोजी मानकी यहाँ के नेतृत्वकर्ता थे। और दमनकर्ता की बात करते हैं तो कैप्टन बेन, कैप्टन बेन और लिमंड, लिमंड क्या थे यहाँ पे दो दमनकर्ता थे। क्षेत्र कौन कौन सा था तो रांची, पंचेत और बीरभूम वाले क्षेत्र में तमाड़ विद्रोह हुआ था। ठीक है गाइस, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर क्या हो जाएगा? झारखंड में चुआर विद्रोह कहाँ हुआ था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मानभूम में हुआ था। So option number A is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। किस वृक्ष को पर्णपाती वन का राजा कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि साल को कहा जाता है। So option number C is correct one. वहीं पे अगर हम साल के साइंटिफिक नेम की बात करते हैं तो सोरिया रोबस्टा, सोरिया रोबस्टा इसका क्या होता है? साइंटिफिक नेम होता है। अब हम पलाश के साइंटिफिक नेम की बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि ब्यूटिया मोनोस्पोमा, ठीक है, ब्यूटिया मोनोस्पोमा क्या होता है, इसका साइंटिफिक नेम होता है। वहीं पे अगर हम हाथी की भी बात कर लें तो हाथी का साइंटिफिक नेम क्या होता है? एलिफस मैक्सिमस, एलिफस मैक्सिमस क्या होता है, इसका साइंटिफिक नेम होता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर क्या हो जाएगा? किस वृक्ष को वर्णपाती वन का राजा कहा जाता है? तो इसका साल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी option number C is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। झारखंड का अंग्रेजों के विरुद्ध प्रथम जनजातीय विद्रोह कौन सा था? तो तीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ढाल विद्रोह था। और ढाल विद्रोह के बारे में हमने बताया कि दस वर्षों तक चला था, यानी कि सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ सतहत्तर तक। नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो जगन्नाथ ढाल थे, जगन्नाथ ढाल। और दमनकर्ता की बात करें तो लेफ्टिनेंट रूक और कैप्टन मार्गन, ये दो यहाँ पे दमनकर्ता थे, ये भी याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम चेरो विद्रोह की बात करें तो चेरो विद्रोह कहाँ पर हुआ था? तो ये पलामू में हुआ था। पहली बात तो ये हो गई। कब से कब तक हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तर से अठारह सौ अठारह ईस्वी तक ये चला था। ठीक है, नेतृत्वकर्ता की बात करें तो बहुत सारे नेतृत्वकर्ता थे, उसमें से दो प्रमुख हैं, एक तो चित्रजीत राय है और जगन्नाथ सिंह है। इसके अलावा आप भूखन सिंह भी याद रख सकते हैं, चेरो विद्रोह के नेतृत्वकर्ता। ठीक है, दमनकर्ता अगर पूछ लिया जाए चेरो विद्रोह का तो कैप्टन जैकब कैमक, ठीक है, जैकब कैमक इसके क्या थे? दमनकर्ता थे। इसके अलावा अगर हम खरवार विद्रोह की बात करें तो इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया कि संथाल परगना में हुआ था, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। और नेतृत्वकर्ता कौन थे? भागीरथ मांझी इसके नेतृत्वकर्ता थे। वहीं पे अगर भूमिज विद्रोह की बात करें तो कब से कब तक हुआ था? तो अठारह सौ बत्तीस से तैंतीस में हुआ था। और नेतृत्वकर्ता कौन थे? गंगा नारायण यहाँ के नेतृत्वकर्ता थे। अगर यहाँ पे पूछ लिया जाए कि दमनकर्ता कौन थे तो दमनकर्ता भी आप याद रख सकते हैं कैप्टन विल्किंसन, कैप्टन विल्किंसन दमनकर्ता थे।
अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, झारखंड की विधानसभा 2014 में राज्यपाल द्वारा मनोनीत एंग्लो इंडियन सदस्य का नाम क्या था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जोसेफ गोल्डस्टीन था। अगर हम विधानसभा की बात करते हैं तो झारखंड में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो अभी इक्यासी है। हालांकि एक एंग्लो इंडियन को जो हुआ करता था अब ये रद्द कर दिया गया, हटा दिया गया है, यानी कि इसका मनोनयन अब नहीं होगा। कौन से संविधान संशोधन विधेयक से? तो अगर विधेयक पूछा जाए तो एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक, लेकिन अगर संविधान संशोधन पूछ लिया जाए तो एक सौ चौथा संविधान संशोधन से जो एंग्लो इंडियन का सीट था वो हटा दिया गया है विधानसभा से। टोटल सीटें कितनी हैं? तो टोटल इक्यासी सीटें हैं। अब इक्यासी में भी बात करते हैं तो एस सी, एस टी और जनरल के लिए कितना है? तो एस टी के लिए आपको अट्ठाईस है, एस सी के लिए नौ है और जनरल के लिए टोटल चौवालीस है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं अनुच्छेद 170 के अनुसार, तो अनुच्छेद 170 के अनुसार राज्य विधानसभा सीटों की संख्या अधिकतम 500 हो सकती है और न्यूनतम 60 हो सकती है। लेकिन कुछ अपवाद है यहाँ पर। अपवाद की बात कर रहे हैं तो सिक्किम में मात्र 32 है, गोवा में 40 है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में 40 है और मिजोरम में भी 40 है। ये अपवाद में है, लेकिन मिनिमम कितने हो सकते हैं? 60 हो सकते हैं, मैक्सिमम 5 हो सकते हैं। कौन से संविधान संशोधन से? तो एक सौ सत्तरवां संविधान संशोधन से, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो एटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2001 की हम बात करते हैं तो राज्य विधानसभा में 2026 तक जो सीटें हैं, 2026 तक वो सीटें फिक्स्ड हैं, ठीक है, ओके। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं झारखंड में लोहरदगा, लोहरदगा और गुमला दो ऐसा जिला है जो कि विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? तो एसटी के लिए आरक्षित है। याद रखिएगा कौन कौन सा है, तो एक लोहरदगा है और गुमला है। लोहरदगा और गुमला दोनों एसटी के लिए आरक्षित है, याद रखिएगा। इसके अलावा विधानसभा अध्यक्ष अभी वर्तमान में कौन है? तो रविंद्रनाथ महतो है। प्रथम अगर पूछ लिया जाए कि प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे, तो इंदर सिंह नामधारी थे, इंदर सिंह नामधारी। अगर हम बात करते हैं 2019 के विधानसभा चुनाव के रिजल्ट की, तो इसमें बीजेपी को 25 सीटें मिली थी, जेएमएम को 30 सीटें, आरजेडी को एक, कांग्रेस को 16, आजसू को 2 और निर्दलीय को 4 सीटें मिली थी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। पहाड़िया विद्रोह में कहाँ के रानी ने सहयोग दिया था? इसका करेक्ट आंसर ऑलरेडी हमने बता दिया है, महेशपुर की रानी, रानी सर्वेश्वरी ने आ, क्या दिया था? सहयोग दिया था, नेतृत्व किया था, ठीक है। इसके अलावा अगर हम पहाड़िया विद्रोह की बात करें तो ये कब से कब तक हुआ था? तो पहाड़िया विद्रोह हुआ था 1772 से 80 तक, ठीक है। दमनकर्ता अगर पूछ लिया जाए तो क्लीवलैंड यहाँ के दमनकर्ता थे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। झारखंड में 2017 से 18 में कितने प्रतिशत कृषि श्रमिक थे? तो सिक्स का सही आंसर हो जाएगा option number B, sixty six point eight five percent. So option number B is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की।
चेरो विद्रोह के नेतृत्वकर्ता भूखन सिंह को किस वर्ष फांसी दी गई थी? अब देखिए हम चेरो विद्रोह के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं, उसके बाद आगे बात करेंगे। तो चेरो विद्रोह कब से कब तक हुआ था? हमने बताया है 1770 से 1770 से 1818 ईस्वी तक हुआ था। नेतृत्वकर्ता कौन कौन थे? तो चित्रजीत राय थे, उसके बाद जगन्नाथ सिंह थे और भूखन सिंह भी थे। लेकिन यहाँ पे पूछा हुआ कि भूखन सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो इनको फांसी कब दी गई थी? 1802 ईस्वी में। So option number A is correct one, option number A इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति मलिक बया यानी कि संथाली स्रोत के अनुसार इब्राहिम अली ने हजारीबाग क्षेत्र पर आक्रमण किया था। कब किया था? इसका सही आंसर आपको बताना है। तो एट का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 1340 इसका बिल्कुल सही आंसर है। अब देखिए बात आई है हजारीबाग की, ठीक है, तो हजारीबाग से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हो सकता है सबसे पहले हम उसके बारे में बात करते हैं। तो हजारीबाग जिला कब बना था, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1833 ईस्वी में, पहली बात ये। और हजारीबाग की आ, को क्या कहा जाता है? हजारों बागों का शहर कहा जाता है, ठीक है। धार्मिक स्थान की बात करें तो सूरजकुंड है, सूरजकुंड और नरसिंह धाम। और, और बात करते हैं तो बीएसएफ का प्रशिक्षण केंद्र भी कहाँ पर है? ये हजारीबाग में है। इसके अलावा बात करें तो विनोबा भावे यूनिवर्सिटी भी हजारीबाग में देखने को मिलेगा, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1992 में हुई थी। हजारीबाग अभ्यारण्य भी हजारीबाग में है, जिसकी स्थापना हुई थी 1976 में, 1976 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं इस क्वेश्चन नंबर नाइन की। पलामू परगना को नीलाम करने के पश्चात अंग्रेजों ने इसके शासन की जिम्मेदारी किस राजा को दी थी? तो नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Ghanshyam Singh. Ghanshyam Singh इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात आई है पलामू की, तो पलामू से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हो सकता है वो सारे के सारे हम एक साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि पलामू जिला कब बना था। तो अठारह सौ बानवे में पलामू जिला बना था और पलामू को झारखंड का जैसलमेर कहा जाता है। यहाँ पे प्रमुख किले हैं, कौन कौन से किले हैं? तो तीन किले का यहाँ पर नाम आता है, शाहपुर चांदनी का किला, रोहिलो का किला और विश्रामपुर का किला। तो ये तीन किले हैं जो कहाँ पर हैं? पलामू में हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ धार्मिक स्थान की बात करते हैं तो यहाँ पे धार्मिक स्थान दो कम से कम आप याद रखिएगा, एक चेगवना धाम है और पांके का पहाड़ी मंदिर कहाँ पर है? तो ये पलामू में है। इसके अलावा और हम पलामू की बात करें तो पलामू में ही कौन सा विद्रोह हुआ था? चेरो विद्रोह हुआ था। अभी हमने बात किया था चेरो विद्रोह, जो कि कब से कब हुआ था? 1770 से 1718 तक, ठीक है, सत्रह सौ, अठारह सौ अठारह तक, सॉरी, अठारह सौ अठारह तक हुआ था। और नेतृत्वकर्ता मुख्य रूप से कौन थे? तीन नेतृत्वकर्ता थे, जिसके बारे में अभी हमने बात किया था कि भूखन सिंह को फांसी दी गई थी 1802 ईस्वी में, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की।
दिल्ली के किस सुल्तान ने हजारीबाग के सतगांव को जीतकर इस क्षेत्र की राजधानी बनाया था? तो दस का सही आंसर हो जाएगा option number A, Firoz Shah Tughlaq. Firoz Shah Tughlaq इसका बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है गाइस, अगर हम बात करते हैं फिरोज शाह तुगलक की तो सर्वप्रथम हिंदू आ, मतलब हिंदू ब्राह्मण पर जजिया कर किसने लगाया था? तो याद रखिएगा फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में एक इन्फॉर्मेशन अगर आप जानना चाहें तो सन की बादशाह के नाम से इसको जाना जाता था। अगर हम जहांगीर की बात करते हैं तो जहांगीर के बचपन का नाम अगर पूछ लिया जाए तो सलीम था। क्या था? सलीम। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो इसका मकबरा कहाँ पर है? तो लाहौर में इसका मकबरा है। ठीक है, और आत्मकथा भी पूछ लिया जाता है गाइस, तो जहांगीर का आत्मकथा कौन सा है? तुजुक ए जहांगीरी है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। भारदेव के राजा घनश्याम सिंह एवं ब्रिटिश कंपनी के विरुद्ध 1817 ईस्वी में किस जनजाति ने विद्रोह किया था? ग्यारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चेरो जनजाति ने किया था। अगर हम चेरो जनजाति की बात करते हैं तो इससे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है एक साथ हम देख लेते हैं। तो सबसे पहली बात यह कि बारह हजारी और तेरह हजारी के नाम से जाना जाता है चेरो जनजाति को। वधु मूल्य की बात की जाए तो दस्तूरी के नाम से जाना जाता है, दस्तूरी। ठीक है, विवाह दो तरह के विवाह इसमें प्रचलित है, कौन कौन सा? एक तो ढोला है, ढोला, ठीक है, और दूसरा क्या है? चढ़ा। ढोला और चढ़ा इसके दो प्रमुख विवाह हैं चेरो जनजाति के। ठीक है, इसके अलावा अगर महली जनजाति की बात की जाए तो महली जनजाति को शिल्पी जनजाति के नाम से जाना जाता है, शिल्पी जनजाति के नाम से। और सर्वाधिक संकेंद्रण आपको रांची में देखने को मिलेगा, सर्वाधिक रांची में। ठीक है, इसके अलावा सर्वोच्च जो देवता है वो कौन सा है? तो सूरज देवी यहाँ के सर्वोच्च देवता है, महली जनजाति की अगर हम बात कर रहे हैं। अगर हम बात करते हैं असुर जनजाति की, तो असुर जनजाति झारखंड की सबसे प्राचीनतम जनजाति है और इसका उल्लेख कहाँ कहाँ मिलता है? तो ऋग्वेद में है, आरण्यक में है, उपनिषद में है और महाभारत में भी असुर जनजाति का उल्लेख मिलता है। ठीक है, अगर प्रमुख निवास की बात कर किया जाए तो गुमला में इसका प्रमुख निवास है। गोत्र को पारस के नाम से जाना जाता है, पारस। ठीक है, अच्छा, इसके अलावा विवाह, एक विवाह बहुत ज़्यादा प्रचलित है जो पूछा जाता है बार बार, इदी मी, इदी मी के नाम से जाना जाता है, जो कि प्रचलित विवाह है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, अच्छा अगर हम गोंड जनजाति के धार्मिक प्रधान की बात करें तो बैगा यहाँ का क्या है? धार्मिक प्रधान है। लेकिन अगर सहायक पूछ लिया जाए कि बैगा का सहायक कौन होता है तो ये भी याद रखिएगा सुबारी, सुबारी जो होता है वो बैगा का सहायक होता है। ठीक है गाइस, ओके। उसके बाद हम अगर गोंड जनजाति की बात करते हैं तो गोंड जनजाति से भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं थोड़ा सा। ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। पहली हमेशा हमने बताया कि भील जनजाति पहली जनजाति है और दूसरी कौन सी है तो गोंड जनजाति है। ठीक है, उसके बाद अगर हम गोंड जनजाति के कुल देवता की बात करते हैं तो परसापन, ठीक है, परसापन यहाँ के कुल देवी का नाम है, कुल देवता का नाम है। ठीक है, पुजारी, पुजारी हमने बताया बैगा, बैगा यहाँ का क्या है? पुजारी है। और इसके सहायक को बोला जाता है यानी कि पुजारी के सहायक को क्या बोला जाता है? तो मती बोला जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय के राजा घनश्याम सिंह एवं ब्रिटिश कंपनी के विरुद्ध 1817 ईस्वी में किस जनजाति ने विद्रोह किया था? तो option number B is correct one, Chero जनजाति। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। छोटा नागपुर के हो लोगों ने किस वर्ष जबरदस्त विद्रोह किया था? करेक्ट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा 1820 से 21 में। नेतृत्वकर्ता कौन किया था हो विद्रोह का? तो हो विद्रोह का नेतृत्वकर्ता पोटो सरदार ने किया था, पोटो सरदार ने, ठीक है। इसके अलावा अगर हम हो जनजाति की बात करें तो हो जनजाति से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन है एक साथ हम देख लेते हैं। सबसे पहले बात यह कि ये चौथी झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति है। पहली, दूसरी और तीसरी बात कर रहे हैं तो पहले नंबर पे है संथाल जनजाति, दूसरा उरांव जनजाति और तीसरा है मुंडा जनजाति और चौथा है हो जनजाति, ठीक है। प्रजातीय दृष्टि से बात करें तो प्रोटो ऑस्ट्रोलाइड प्रजाति से बिलोंग करता है। लिपि की बात करें तो बारंग चीती यहाँ का लिपि है, ठीक है, हो जनजाति का। अगर युवा गृह पूछ लिया जाए, युवा गृह, तो गीती ओड़ा यहाँ का युवा गृह है। और हो जनजाति में जो अखड़ा या अखाड़ा है उसको अस्टे तुरतुड़ के नाम से जाना जाता है, ठीक है, अस्टे तुरतुड़ के नाम से जाना जाता है, तुरतुड़, ठीक है, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। 2016 में झारखंड में ईसाई धर्म मानने वालों की जनसंख्या कितने प्रतिशत थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 9.41%। So option number B is correct one. लेकिन अगर हम 2011 के जनगणना के अनुसार बात करते हैं तो हिंदुओं का प्रतिशत कितना था? 67.83%, ठीक है। अगर हम मुस्लिम जनसंख्या की बात करें तो 14.53% और ईसाई की बात करें तो 4.30%, ठीक है। टोटल जनसंख्या कितनी है अगर हम झारखंड की बात करते हैं तो तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस है, ये भी याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं एससी की जनसंख्या की, ठीक है, तो एससी का सबसे ज़्यादा जनसंख्या के हिसाब से बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा पलामू में है, ठीक है, और सबसे कम अगर हम बात करते हैं तो सबसे कम है लोहरदगा में। वहीं पे प्रतिशत के हिसाब से एससी की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा आपको चतरा में देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा, और सबसे कम देखने को मिलेगा पाकुड़ में, पाकुड़ में सबसे कम देखने को मिलेगा। अगर हम एसटी की बात करते हैं तो जनसंख्या के हिसाब से सबसे ज़्यादा आपको रांची में देखने को मिलेगा, ठीक है, और सबसे कम आपको कोडरमा में देखने को मिलेगा। प्रतिशत के हिसाब से बात करें तो खूंटी में सबसे ज़्यादा है एसटी का जनसंख्या, और उसके बाद बात करते हैं सबसे कम प्रतिशत के हिसाब से तो कोडरमा में है, याद रखिएगा कोडरमा में है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या के हिसाब से रांची में और प्रतिशत के हिसाब से कहाँ पर है तो याद रखिएगा खूंटी में है, ठीक है गाइस। चलिए उसके बाद अगर हम ओबीसी की बात करते हैं, ओबीसी की, तो जनसंख्या के हिसाब से सबसे अधिक कहाँ पर है, ये गिरिडीह में है, और सबसे कम अगर बात की जाए तो ये खूंटी में है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है।
इसके अलावा अगर बात करते हैं कि एसटी का कुल जनसंख्या के कितना प्रतिशत है एसटी पूरे झारखंड में, तो 26.20% पूरा इसका प्रतिशत है। एसटी का हम बात कर रहे हैं कुल जनसंख्या का, ठीक है। और वहीं पे हम बात करते हैं कि 2011 की जनगणना के समय झारखंड जनगणना महानिदेशक कौन थे, तो याद रखिएगा ये सुनील कुमार बर्नवाल थे, सुनील कुमार बर्नवाल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। क्वेश्चन नंबर 14 की बात करें तो हो विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था, तो 14 का करेक्ट आंसर हो जाएगा इस option number A. Option number A is correct one, Singhbhum में हुआ था। हो विद्रोह कब हुआ था, हमने अभी बात किया था 1820 से 21 में हुआ था। नेतृत्वकर्ता कौन था, तो पोटो सरदार जो कि सिंहभूम में हुआ था, नेतृत्वकर्ता थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं संथाल परगना की। तो संथाल परगना में कौन कौन सा विद्रोह हुआ था, हमने बात किया था तीन विद्रोह यहाँ पर हुआ था। एक तो संथाल विद्रोह 1855 से 56, खरवार विद्रोह 1874 में गंगा नारायण इसका नेतृत्व करता। उसके बाद पहाड़िया विद्रोह अट्ठा सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर से अस्सी रानी सर्वेश्वरी के नेतृत्व में, ठीक है। तो ये संथाल परगना में ये तीन विद्रोह हुआ था, संथाल विद्रोह, खरवार विद्रोह और पहाड़िया विद्रोह, ठीक है। तमाड़ विद्रोह की बात करें तो तमाड़ विद्रोह के बारे में भी हमने डिस्कस किया था, ये कहाँ पर हुआ था, तो रांची, पंचेत और वीर-, वीरभूम में हुआ था। तमाड़ विद्रोह कब से कब तक हुआ था, तो सत्रह सौ बिरासी से 1807 ईस्वी तक ये तमाड़ विद्रोह हुआ था। नेतृत्वकर्ता अगर पूछ लिया जाए तो विष्णु मानकी और मौजी मानकी, हमने कई बार बताया है। साथ ही दमनकर्ता की बात की जाए तो, आ, कैप्टन बेन और लिमंड यहाँ दो नेतृत्वकर्ता थे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी के दौरान जयप्रकाश नारायण अपने पांच साथियों के साथ किस जेल से पलायन करने में सफल रहे थे? तो पता रखा सही आंसर हो जाएगा इस option number D, Hazaribagh. Hazaribagh jail से भागने में सफल रहे थे। So option number D is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी के दौरान हजारीबाग की सरस्वती देवी को गिरफ्तार कर किस जेल में नज़रबंद किया गया था? तो 16 का सही आंसर हो जाएगा option number C, Bhagalpur jail में। सो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17, मानभूम झंडा सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 1945 ईस्वी में हुआ था Manbhum Jhanda Satyagraha. So option number D is correct one, 1945। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की। मदन मोहन मंदिर किस नाम से जाना जाता है? तो 18 का सही आंसर हो जाएगा सो ऑप्शन नंबर ए, ये बोड़ाइया मंदिर के नाम से जाना जाता है। So option number A is correct one. अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट मंदिर की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि देवघर में कौन-कौन सा फेमस मंदिर है। तो यहाँ पे कम से कम हम तीन मंदिर याद रख सकते हैं। एक वैद्यनाथ धाम, उसके बाद तपोवन और एक युगल मंदिर जिसको नौलखा मंदिर के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा गुमला की बात करें तो गुमला में कम से कम चार मंदिर के बारे में आपको जानना चाहिए। एक तो अंजन धाम मंदिर है, उसके बाद टांगीनाथ धाम मंदिर है, महामाया मंदिर है और वासुदेव राय मंदिर है। तो टोटल चार मंदिर गुमला से आपको याद रखना है।
वहीं पे अगर हम रांची की बात करते हैं तो रांची से भी कुछ इंपॉर्टेंट मंदिर जिसे आपको याद रखना चाहिए। एक तो है जगन्नाथ मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, सूर्य मंदिर जो कि बुंडू में है, देवड़ी मंदिर जो कि तमाड़ में है, और पहाड़ी मंदिर, ठीक है, ये भी रांची में ही है। इसके अलावा आप याद रख सकते हैं कि चतरा में कौन-कौन से मंदिर हैं। तो चतरा में सबसे स्पेशली है भद्रकाली मंदिर जो कि इटखोरी में है। उसके बाद कौलेश्वरी मंदिर भी याद रख सकते हैं और एक कंटेश्वर नाथ मंदिर भी याद रख सकते हैं। तो तीन मंदिर हैं चतरा में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। छोटा नागपुर उन्नति समाज 1915 ईस्वी के संस्थापक कौन थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जुएल लकड़ा थे। सो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम कार्तिक उरांव की बात करते हैं तो कार्तिक उरांव काफ़ी फेमस पर्सनालिटी रहे हैं झारखंड में। तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो लीटा टोली गुमला में इसका जन्म हुआ था। और बात करते हैं तो बाद में ये सांसद और केंद्रीय मंत्री भी बने थे। वहीं पे अगर हम रामदयाल मुंडा की बात करते हैं तो झारखंड झारखंड जो राज्यसभा के लिए मनोनीत सदस्य थे वो प्रथम व्यक्ति थे रामदयाल मुंडा, ठीक है। अगर इनकी प्रमुख कृति की बात करते हैं तो प्रमुख कृति कौन-कौन सा है? तो आदि धर्म इनकी प्रमुख कृति है, सरहुल मंत्र है और, और कौन सा है? नाची से बांची, रामदयाल मुंडा के ही कृति है। इसके अलावा हम बात करते हैं तो 2010 में इनको पद्मश्री पुरस्कार मिल चुका है, 2010 में पद्मश्री पुरस्कार और 2007 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भी इनको मिल चुका है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, जयपाल सिंह मुंडा की, तो जयपाल सिंह मुंडा के जन्म कहाँ पर हुआ था? तो टकरा खूंटी में हुआ था 3 जनवरी 1903 ईस्वी को। 3 जनवरी 1903 ईस्वी को टकरा खूंटी में इनका जन्म हुआ था और मृत्यु हुई थी 20 मार्च 1970 को दिल्ली में, ठीक है। ब्रेन हेमरेज के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। और ये फेमस पर्सनालिटी है, ऑलरेडी आप इसके बारे में जानते हैं कि 1928 ईस्वी में एम्स्टर्डम नीदरलैंड में इन्होंने भारत, भारत को हॉकी में गोल्ड मेडल दिलाया था, ठीक है। इसके अलावा उन्नीस सौ उनचालीस में आदिवासी महासभा के अध्यक्ष भी बनाए गए थे और 1950 ईस्वी में इन्होंने झारखंड पार्टी की स्थापना की थी। हालांकि उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में ये कांग्रेस में जाके विलय हो गया था, ठीक है। और अगर उपनाम की बात की जाए तो मरांग गोमके के नाम से जाने जाते हैं जयपाल सिंह मुंडा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की। कंवर जनजाति में वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सुखदाम कहा जाता है। So option number A is correct one. अब देखिए कंवर जनजाति की बात करते हैं तो कंवर जनजाति झारखंड की इकतीसवीं जनजाति है और इसको मान्यता कब मिली थी भारत सरकार के द्वारा? तो 8 जनवरी 2003 को, 8 जनवरी 2003 को। हम बात करते हैं कंवर जनजाति की तो पंचायत का मुखिया क्या कहलाता है कंवर जनजाति में? सयाना कहलाता है, याद रखिएगा सयाना। और पुजारी क्या कहलाता है? पुजारी बैगा कहलाता है, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं झारखंड की 32वीं जनजाति की, तो झारखंड की 32वीं जनजाति कौन सा है गाइस? कोल। कोल झारखंड की 32वीं जनजाति है और इसको भी मान्यता कब मिली थी? तो याद रखिएगा 8 जनवरी 2003 को, ठीक है। और इसमें वधु मूल्य को किस नाम से जाना जाता है? पोटे के नाम से जाना जाता है। आपसे एक प्रश्न है कि पोन, पोन किस जनजाति के वधु मूल्य को कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताइए कि पोन किस जनजाति का वधु मूल्य है। झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री किस विधानसभा क्षेत्र के सदस्य हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बरहेट विधानसभा क्षेत्र से बिलोंग करते हैं। वर्तमान में अभी मुख्यमंत्री कौन है? तो हेमंत सोरेन है और ये ग्यारहवें नंबर के मुख्यमंत्री हैं अगर हम क्रम वाइज बात कर रहे हैं। और ये दो जगह से निर्वाचित हुए थे, एक बरहेट विधानसभा क्षेत्र से और दूसरा दुमका विधानसभा क्षेत्र से। हालांकि इन्होंने दुमका विधानसभा क्षेत्र से बाद में इस्तीफा दे दिया था और उपचुनाव के बाद यहाँ पे जीत किसने दर्ज की है? तो याद रखिएगा बसंत सोरेन ने यहाँ पर जीत दर्ज की है। इसके अलावा बात करते हैं तो झारखंड में टोटल छः लोग मुख्यमंत्री बन चुके हैं। ये कौन कौन से लोग हैं एक बार हम रिपीट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले है बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा, उसके बाद शिबू सोरेन, मधु कोड़ा, रघुवर दास और हेमंत सोरेन। इस तरीके से टोटल छः लोग बन चुके हैं झारखंड के मुख्यमंत्री, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू, झारखंड में जिलों की संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टोटल 24 जिलों की संख्या है। अगर हम बात करते हैं कि झारखंड निर्माण के समय जिलों की संख्या कितनी थी, तो उस समय टोटल 18 थी। बाद में 6 नए ज़िले बने हैं। वो 6 नए ज़िले कौन-कौन से हैं? तो देखिए 2001 में टोटल 4 ज़िले बने हैं। टोटल 4 ज़िले कौन-कौन से बने हैं? तो सिमडेगा, लातेहार, सरायकेला खरसावां और जामताड़ा। वहीं पे बात करते हैं तो 2007 में भी 2 ज़िले बने थे। कौन-कौन से 2 ज़िले हैं? तो 2 ज़िले हैं, एक तो रामगढ़ है और दूसरा खूंटी है, ठीक है। इस तरीके से टोटल 6 ज़िले झारखंड निर्माण के बाद से बन चुके हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 24 ज़िले। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। पाकुड़ जिला निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो करेक्ट आंसर की बात करें तो करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर ए, बीड़ी और पत्थर के लिए ये काफ़ी प्रसिद्ध है। सो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अब देखिए बात आई है पाकुड़ की, तो हम पाकुड़ के बारे में जितना भी इंफॉर्मेशन हो सकते हैं एक साथ हम सारा का सारा डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले बात ये कि पाकुड़ को मार्टिलो टावर का शहर कहा जाता है और इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि ये जिला कब बना था? तो 1994 में ये जिला बना था। किससे अलग होकर बना था? तो साहेबगंज से अलग होकर बना था, ठीक है। अच्छा, कुछ और अगर हम प्रमुख उद्योग की बात करते हैं तो यहाँ पे पत्थर के लिए काफ़ी फेमस है, उसके बाद कोयला के लिए भी है, बीड़ी के लिए भी, लाह के लिए भी है और हस्तशिल्प के लिए भी काफ़ी फेमस है पाकुड़, ठीक है। और एक चीज़ के लिए और प्रसिद्ध है, जैसा कि आप जानते हैं कि न्यूनतम साक्षरता दर के लिए भी काफ़ी फेमस है पाकुड़। सबसे न्यूनतम साक्षरता दर झारखंड में कहाँ पर है? तो पाकुड़ में ही है। कुछ धार्मिक स्थल की बात करते हैं तो याद रखिएगा शिव शीतला मंदिर भी कहाँ पर है? तो ये पाकुड़ में है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर फोर की।
मैथन विद्युत परियोजना निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में स्थित है? तो फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, धनबाद में स्थित है। तो धनबाद इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बात आई है धनबाद की, तो धनबाद से रिलेटेड जितने भी फैक्ट बन सकते हैं हम सारे के सारे एक साथ डिस्कस करते हैं। तो देखिए सबसे पहली बात यह है कि धनबाद को क्या कहा जाता है, काले हीरे की नगरी कहा जाता है। सबसे पहली बात तो ये हो गई। स्थापना की बात करते हैं, यानी कि जिला कब बना था, तो 1956 में जिला बना था धनबाद। किला कौन सा है यहाँ पर, तो किला याद रखिएगा कतरास का किला यहाँ पर है, कतरास का किला। ठीक है, अच्छा मंदिर, यहाँ पे मंदिर बहुत सारे फेमस फेमस मंदिर हैं, उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए शक्ति मंदिर है, उसके बाद भूफोर मंदिर है, लिलोरी मंदिर, उसके बाद झिनझिनी मंदिर। ठीक है, पर्यटन स्थल की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा तोपचाची, तोपचाची आपको देखने को मिलेगा, मैथन देखने को मिलेगा और पंचेत भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा धनबाद में। ठीक है, अच्छा एक और चीज़ यहाँ से आप याद रख सकते हैं कि धनबाद में ही विनोद बिहारी महतो कोलांचल यूनिवर्सिटी भी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं इस क्वेश्चन नंबर फाइव की। पारसनाथ पहाड़ियों की लगभग ऊंचाई कितनी है, फुट में पूछा हुआ है, तो फुट में इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस option number D, option number D इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, चौवालीस अठहत्तर फुट। अगर अब मीटर में बात की जाए, मीटर में हम बात करते हैं तो तेरह सौ पैंसठ मीटर हो जाएगा। ठीक है गाइस, अच्छा बात आई है पारसनाथ पहाड़ी की, तो सबसे पहले हम बात करते हैं गिरिडीह की, क्योंकि गिरिडीह में ही पारसनाथ पहाड़ी है। अच्छा पारसनाथ पहाड़ी की बात करें तो पारसनाथ पहाड़ी को सम्मेद शिखर के नाम से भी जाना जाता है और इसकी ऊंचाई मीटर में हमने बताया कितना है, तेरह सौ पैंसठ मीटर है और फुट में कितना है तो चौवालीस सौ अठहत्तर फुट है। ठीक है, अगर पारसनाथ पहाड़ी की और बात की जाए तो ये हजारीबाग के निचले पठार में स्थित है, निचले पठार में, ये याद रख सकते हैं। इसके अलावा इसका जो निर्माण हुआ है बहुत कठोर चट्टान से हुआ, उसका नाम क्या है, तो पायरोक्सिन ग्रेनाइट उसका नाम है, पायरोक्सिन ग्रेनाइट, ये कई बार पूछा जा चुका है। ठीक है, अब देखिए बात आई है गिरिडीह की, तो गिरिडीह से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन बन सकता है हम एक साथ सबसे पहले डिस्कस करते हैं। अब देखिए गिरिडीह जिला कब बना था, तो 1972 में ये जिला बना था, 1972 में। इसके अलावा बात करते हैं तो गिरिडीह को जैन तीर्थंकरों का निर्माण भूमि भी कहा जाता है। ठीक है, और झारखंड धाम भी आपको कहाँ देखने को मिलेगा, ये गिरिडीह में देखने को मिलेगा। ठीक है, जलप्रपात की अगर हम बात करें तो गिरिडीह में आपको उसरी जलप्रपात और बाल पहाड़ी देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। गिरिडीह जिले का गठन किस वर्ष किया गया था? अभी तुरंत हमने बताया था कि 1972 में इसकी स्थापना की गई थी। सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, इस ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की, क्योंकि गिरिडीह के बारे में हमने जितना भी फैक्ट हो सकता था डिस्कस कर चुके हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर सेवन की।
झारखंड के ज़िले में अनुसूचित जनजातियों की सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ पाई जाती है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर डी, रांची में सर्वाधिक एसटी पाया जाता है। अब देखिए एसटी का हम आंकड़ा सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं एसटी की, तो जनसंख्या की बात करिएगा तो सबसे ज़्यादा एसटी की जनसंख्या कहाँ पर है? एसटी की सबसे ज़्यादा जनसंख्या आपको रांची में देखने को मिलेगा, जनसंख्या की हम बात कर रहे हैं। और सबसे कम आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो कोडरमा में सबसे कम देखने को मिलेगा। लेकिन अगर वहीं हम प्रतिशत के हिसाब से बात करें, प्रतिशत के हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा आपको खूंटी में देखने को मिलेगा, खूंटी में, और सबसे कम कोडरमा में ही देखने को मिलेगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं एससी जनसंख्या की। एससी जनसंख्या की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा एससी आपको पलामू में देखने को मिलेगा और सबसे कम लोहरदगा में देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर हम प्रतिशत के हिसाब से बात करें तो सबसे ज़्यादा आपको चतरा में देखने को मिलेगा और सबसे कम पाकुड़ में देखने को मिलेगा। ठीक है, वहीं पे अगर हम ओबीसी की बात कर लें, ओबीसी की हम बात कर लेते हैं तो सबसे ज़्यादा आपको गिरिडीह में देखने को मिलेगा और सबसे कम कहाँ पर है तो खूंटी में सबसे कम है। ठीक है गाइस, इस तरीके से ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। लोहरदगा जिले का निर्माण किसके विभाजन से हुआ था? एट का सही आंसर बताना है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस? हजारीबाग से नहीं बल्कि किससे हुआ था? रांची से हुआ था। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए बात आई है रांची की, तो रांची से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं। रांची की स्थापना कब हुई थी गाइस? तो अठारह सौ निन्यानवे में रांची जिला की स्थापना हुई थी, अठारह सौ निन्यानवे में। ठीक है, अच्छा वहीं पे अगर हम बोकारो की बात करते हैं तो बोकारो जिला कब बना था? तो याद रखिए अगर नाइनटीन नाइन्टी वन में बना था। हालांकि नाइनटीन नाइन्टी वन में तीन जिला बना था, एक तो बोकारो है, चतरा है और गढ़वा है। ठीक है, तीन जिला नाइनटीन नाइन्टी वन में बना था। हजारीबाग की बात करें तो ये कब बना था? तो अट्ठारह सौ तैंतीस में हजारीबाग जिला बना था। ठीक है, अब देखिए बात आई है लोहरदगा की, तो लोहरदगा से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात यह है कि लोहरदगा को बॉक्साइट नगरी के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना की बात करी जाए तो नाइनटीन एटी थ्री में इसकी स्थापना हुई थी। और अखिलेश्वर धाम कहाँ पर है? तो अखिलेश्वर धाम आपको लोहरदगा में देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अच्छा, लोहरदगा में एक जलप्रपात भी है गाइस, घड़घड़िया जलप्रपात, ये भी आप याद रखिएगा। घड़घड़िया जलप्रपात कहाँ पर है? तो लोहरदगा में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। मनरेगा का पूर्ण रूप क्या है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. So option number क्या ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर टेन की। झारखंड राज्य में इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना के अंतर्गत की जाने वाली राशि कितनी है? तो टेन का सही आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा छः हज़ार रुपये। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर बी इसका, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर इलेवन की।
छऊ नृत्य झारखंड में कौन से जिले से संबंधित है? तो सभी जानते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, Seraikela Kharsawan. So option number A is correct one. अब देखिए हम बात करते हैं छऊ नृत्य की, तो सबसे पहले है कि झारखंड के अलावा ये मयूरभंज और पुरुलिया में भी देखने को मिलता है। मयूरभंज यानी कि ओडिशा में और पुरुलिया यानी कि वेस्ट बंगाल में भी इसका विस्तार देखने को मिलता है। इसके अलावा हम बात करते हैं छऊ नृत्य के झारखंड में, तो सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन कब हुआ था? तो याद रखिएगा 1938 में। किसने किया था? तो ये भी याद रख सकते हैं, शुभेंद्र नारायण सिंह ने। और 1941 में गाइस, 1941 में ये नृत्य महात्मा गांधी के सामने प्रस्तुत किया गया था, ये भी याद रख सकते हैं। साथ ही साथ छऊ नृत्य को 2010 में 2010 में यूनेस्को विश्व विरासत नृत्य में भी शामिल किया गया है। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की। जनजातियों में होने वाली कर्मा पूजा हिंदू के किस पर्व के समान है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, रक्षाबंधन के समान है। अब देखिए हम बात करते हैं कर्मा की। कर्मा की बात आई है तो कर्मा त्यौहार के बारे में बात करें तो ये कब मनाया जाता है, कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो भादो महीने के शुक्ल पक्ष के एकादशी को मनाया जाता है। और ये जो कर्मा होता है गाइस, ये दो प्रकार का होता है मुख्य रूप से। एक तो राजकर्मा होता है गाइस, राजकर्मा, और दूसरा आपको देश कर्मा देखने को मिलेगा। हम राजकर्मा की बात करें तो राजकर्मा जो है वो घर में देखने को मिलता है, यानी कि घर में सेलिब्रेट किया जाता है। और वहीं पे देश कर्मा की बात करते हैं तो जो भी अखड़ा होता है, जो सांस्कृतिक केंद्र होता है, वहीं पर देश कर्मा मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। देवकी नंदन ने किस किताब का लेखन किया है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि निद्रे आंखें जलांखी पाते, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। संथाली साहित्य का प्रथम नाट्य बिंदु चांदन किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option number D, Raghunath Murmu के द्वारा लिखा गया है। So option number D is correct one. अगर हम बात करते हैं रामदयाल मुंडा की, तो इनकी कौन कौन सी कृति है तो याद रख लीजिएगा, कम से कम तीन कृति आपको यहाँ से याद रख लेना है। एक तो आदि धर्म है, मुंडारी टूट कोठारी है और सरहुल मंत्र है। ठीक है, अगर डोमन समीर साहू की बात करें तो इनकी भी कम से कम दो कृति हमें याद रखना है। एक तो होड़ संवाद है और एक संथाली प्रवेशिका है। एक और याद रख सकते हैं दिशोम बाबा भी किसका है तो डोमन समीर साहू की है। उसके बाद जगदीश त्रिगुणायत की हम बात करते हैं तो इनकी दो कृति कम से कम हमें याद रखना है। एक तो बज रही बांसुरी और दूसरा सोसो बोंगा। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। घाघरी जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर ए, ये नेतरहाट में स्थित है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं नेतरहाट की तो ये कहाँ पर है? तो ये लातेहार में है। और लातेहार में एक और फेमस जलप्रपात है गाइस, याद रखिएगा। एक तो बूढ़ा घाघ है और लोधा घाघ इसी को कहा जाता है। साथ ही साथ एक कांति जलप्रपात भी कहाँ पर है? लातेहार में है। अगर हम गढ़वा की बात करते हैं तो गढ़वा में सुखलदर्री है, सुखलदर्री है, बलचौरा है और हेसातु जलप्रपात है। लोहरदगा में एक इंपॉर्टेंट है घड़घड़िया जलप्रपात। राज्य में बहुत सारे जलप्रपात है गए, जिसमें से इंपॉर्टेंट हम अगर बात करते हैं तो सबसे पहले हुंडरू जलप्रपात आपको मिलेगा स्वर्ण रेखा नदी के किनारे। जोन्हा जलप्रपात जिसको गौतम धारा जलप्रपात भी कहा जाता है, ये राढ़ू नदी के किनारे स्थित है। उसके बाद दशम जलप्रपात जो कि कांची नदी पर स्थित है, कांची नदी पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। बैगा जनजाति किस जानवर को पवित्र मानती है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा सिक्सटीन का, तो बाघ एक इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा, बैगा जनजाति। अच्छा, अगर बैगा जनजाति की हम बात करते हैं तो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ से कम से कम देख लेते हैं। तो देखिए इसमें जो प्रचलित विवाह है उसे क्या कहा जाता है? तो प्रचलित विवाह को कहा जाता है गाइज मंगनी, मंगनी इसमें कहा जाता है प्रचलित विवाह को, ठीक है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ से पूछा जाता है गाइज कि आ, पंचायत के मुखिया को क्या कहते हैं? तो मुकद्दम कहा जाता है बैगा जनजाति के पंचायत के मुखिया को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। ईदी में किस जनजाति के विवाह का तरीका है? तो सेवनटीन का सही आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर सी, ये असुर जनजाति के विवाह का तरीका है। सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए बात आई है असुर जनजाति की, तो असुर जनजाति से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हो सकता है हम एक साथ देखते हैं। तो सबसे पहले बात ये कि ये सबसे प्राचीनतम जनजाति है और इसके गोत्र को पारस कहा जाता है, पारस, ये भी आप याद रख सकते हैं। वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? तो डाली टका कहा जाता है इसके वधु मूल्य को, डाली टका। इसके अलावा युवा गृह को गीति ओड़ा बोला जाता है और इसका जो धार्मिक प्रधान होता है उसे बैगा कहा जाता है गाइस, बैगा। और इसके जो सहायक होते हैं, बैगा के जो सहायक होते हैं उसे सुबारी कहा जाता है, सुबारी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की। पलामू किले का निर्माण किस वर्ष में प्रारंभ हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सोलह सौ निन्यानवे में इस किले का निर्माण प्रारंभ हो गया था। अब देखिए अगर हम पलामू में कुछ किले की बात करते हैं तो दो किले जो कि आप जानते हैं, एक तो नया किला है गाइस और एक पलामू का पुराना किला है। अगर हम नए किले की बात करते हैं तो इसका निर्माण किसने करवाया था? तो मेदिनी राय ने करवाया था। और पुराने किले का निर्माण किसने करवाया था? तो प्रताप राय ने इसका निर्माण करवाया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की। नगर उंटारी में स्थित बाबा वंशीधर मंदिर में सोने से बनी भगवान कृष्ण की मूर्ति का वजन कितना है? तो 19 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1280 किलोग्राम। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए बात आई है नगर उंटारी की, और नगर उंटारी है कहाँ पर? ये एक्चुअली गढ़वा में है। कहाँ पर है? गढ़वा में है। तो गढ़वा से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है एक बार हम फटाफट से डिस्कस करते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि गढ़वा जिला कब बना था गाइस? 1991 में बना था। और हमने बताया कि 1991 में तीन जिला बना था, गढ़वा बना था, चतरा बना था और बोकारो बना था, ठीक है। अच्छा, बात करते हैं गढ़वा की, तो शुरुआत की पहाड़ी यहाँ पे बहुत ज़्यादा फेमस है, जो कि पारसनाथ पहाड़ी के बाद दूसरी सबसे ऊंची पहाड़ी है झारखंड का, जिसको गुलगुल पहाड़ के नाम से भी जाना जाता है। उसके हाइट अगर पूछ लिया जाएगा इस तो अड़तीस सौ उन्नीस फीट है, फीट में अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा बात करते हैं नगर उटारी। नगर उटारी का नाम 2017 में बदल कर क्या कर दिया गया था, तो वंशीधर रख दिया गया था, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा गढ़वा में हमने अभी थोड़ी देर पहले ही बात किया था कि यहाँ पर क्या क्या है, तो बलचौरा जलप्रपात है, सुखल दर्रे जलप्रपात है और एक सतबहनी झरना भी कहाँ पर है, गढ़वा में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। बांसुरी का अन्य प्रकार है, बांसुरी का अन्य प्रकार है गाइस मुरली, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की। दोसमी नृत्य में किस प्रकार के संगीत का प्रयोग किया जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लंगड़े। सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की। सोहराई नृत्य में महिला गाती हैं, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चुमुवाड़ी गाती हैं। So option number D is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की। जनजातीय आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? तो मुख्य कारण क्या था गाइस? तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, दमन किए गए लोगों का शोषण, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की। उन्नीस सौ तेरह में गिरिडीह में खंबे पर आवर स्वाधीनता भारत शीर्षक के पर्चे किसने चिपकाए थे? तो ट्वेंटी फोर का सही आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर ए, यानी कि निर्मल चंद्र बनर्जी ने चिपकाए थे। सो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की। उन्नीस सौ सोलह में कर नहीं देने के कारण किस महाराज को जहांगीर ने ग्वालियर के किले में कैद कर दिया था? तो ट्वेंटी फाइव का सही आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर ए दुर्जन साल को। सो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की। अठारह सौ बीस से इक्कीस में मेजर रफसेज तथा अठारह सौ सैंतीस में कैप्टन विल्किंसन के नेतृत्व में किस विद्रोह को दबा दिया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर सी, हो विद्रोह को दबा दिया गया था। अगर हम हो विद्रोह की बात करते हैं तो ये कोल्हान में हुआ था और नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो याद रखिएगा पोटो सरदार। कब हुआ था? तो अठारह सौ बीस से इक्कीस में हुआ था। वहीं पे अगर हम कोल विद्रोह की बात करें तो कोल विद्रोह कब हुआ था गाइस? अठारह सौ इकतीस से बत्तीस में हुआ था। इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो सिंगराई मानकी और सुरगा मुंडा। अगर हम दमनकर्ता की बात करें तो विल्किंसन इसके दमनकर्ता थे, विल्किंसन। अगर हम भूमिज विद्रोह की बात करते हैं गाइस, भूमिज विद्रोह की, तो भूमिज विद्रोह कब हुआ था? तो अठारह सौ बत्तीस से तैंतीस में हुआ था और इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो गंगा नारायण थे। और कैप्टन विल्किंसन कौन था? तो दमनकर्ता था, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं तमाड़ विद्रोह की, तो तमाड़ विद्रोह कब हुआ था? तमाड़ विद्रोह हुआ था सत्रह सौ बिरासी से अठारह सौ सात ईस्वी तक और इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे गाइस? विष्णु मानकी और मौजी मानकी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हो विद्रोह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की।
निम्नलिखित में से रामगढ़ का कौन सा राजा शुरू से अंत तक अंग्रेजों का विरोध करता रहा? तो 27 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Mukund Singh. So option number A is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की। झारखंड में पहला वृत्त चित्र किस वर्ष में बनाया गया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1964 में। So option number D is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की। संथाल परगना में किसके नेतृत्व में वहां की महिलाओं ने नमक कानून को चुनौती दी थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शैलबाला राय। तो option number A is correct one. Next बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर 30 की। किसने घोषणा की कि अबुआ राज एटेजना महारानी राज टूडू, अर्थात अब मुंडा राज शुरू हो गया है और रानी विक्टोरिया की राज समाप्त हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बिरसा मुंडा। अब देखिए बिरसा मुंडा से रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं हम एक साथ डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं इनका जन्म कब हुआ था। जन्म हुआ था 1875 में, उलीहातू खूंटी में इनका जन्म हुआ था। गुरु का नाम क्या था? तो आनंद पांडे इनके गुरु का नाम था। इनकी मृत्यु हुई थी गाइस 9 जून 1900 ईस्वी को रांची जेल में हैजे के कारण। और सबसे पहले बिरसा मुंडा को भगवान किसने कहा था? तो मृत्युंजय नाथ लाल ने सबसे पहले कहा था। ठीक है, इस तरीके से टोटल 30 क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिया है गाइस। अगर आपको सेशन पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बिल्कुल सही समय पर मिलता रहे। झारखंड में लोकसभा क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टोटल 14 है। So option number B is correct one. अब 14 में भी 11 बीजेपी से है, एक कांग्रेस, एक जेएमएम और एक आजसू के, यानी कि लोकसभा में सीटों की संख्या कितनी है? टोटल 14 है। अगर हम राज्यसभा में सीटों की संख्या की बात करते हैं तो टोटल 6 है। अब 6 कौन कौन सा है, हम 6 के बारे में बात करते हैं तो 4 है बीजेपी से, एक है कांग्रेस से और एक है जेएमएम से। अब 4 बीजेपी से कौन कौन है? तो दीपक प्रकाश है, समीर उरांव है, महेश पोद्दार हैं और मुख्तार अब्बास नकवी हैं। अगर हम कांग्रेस से बात करते हैं तो धीरज साहू हैं और जेएमएम से बात करते हैं तो शिबू सोरेन हैं। अब शिबू सोरेन और दीपक प्रकाश ये दोनों ही 2020 में चुने गए हैं राज्यसभा के सदस्य, तो ये भी याद रखिएगा। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर सी की, यानी कि झारखंड में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो टोटल 81 है। इसमें से भी 44 है जनरल के लिए, एसटी के लिए है 28 और एससी के लिए है 9 सीटें। ये सीटें आरक्षित है झारखंड में टोटल 81 विधानसभा सीटों में। अब जो एक एंग्लो इंडियन का सीट हुआ करता था वो 126वां संविधान संशोधन विधेयक और 104था संविधान संशोधन से यह हटा दिया गया है, यानी कि टोटल विधानसभा में सीटों की संख्या अब कितनी है, तो टोटल 81 है। इसके अलावा अगर हम अनुच्छेद 170 की बात करते हैं तो राज्य विधानसभा में सीटों की अधिकतम संख्या विधानसभा में कितनी हो सकती है, 500 अधिकतम हो सकती है।
और न्यूनतम कितना हो सकती है? तो न्यूनतम 60 हो सकते हैं। लेकिन अपवाद के रूप में कुछ राज्य हैं जैसे सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश, गोवा और मिजोरम है, जहाँ पे 60 से कम सीटें हैं। यानी अगर बात करते हैं सिक्किम की तो 32 सीटें हैं, अरुणाचल प्रदेश में 40, गोवा में 40 और मिजोरम में भी 40 है, यानी कि 60 से कम सीटें हैं। लेकिन 170 अनुच्छेद के तहत ये प्रावधान है कि 500 से अधिक नहीं हो सकता है और 60 से कम नहीं हो सकता है। ये जितने राज्य हैं ये अपवाद के रूप में आते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं 2019 विधानसभा चुनाव के रिजल्ट की, तो इसमें किनको कितनी सीटें मिली थी? तो देखिए सबसे पहले बीजेपी की बात करते हैं तो बीजेपी की 25 सीटें मिली थी, जेएमएम को 30 सीटें मिली थी, आरजेडी को 1, कांग्रेस को 16, आजसू को 2 और निर्दलीय को 4 सीटें मिली थी। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित विधानसभा क्षेत्र नहीं है? तो दो का करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर बी, यानी कि देवघर नहीं है। So option number B is correct one, option number B. अब बात आई है देवघर की, तो देवघर से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है हम एक साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि देवघर को बाबा नगरी के नाम से जाना जाता है और इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि जिला कब बना था, तो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में ये जिला बन गया था। मयूराक्षी नदी का आपने नाम सुना है, इसका उद्गम स्थल भी कहाँ से है? त्रिकुट पहाड़ी देवघर से ही है। ठीक है, इसके अलावा बात करते हैं कुछ धार्मिक स्थान, तो बाबा वैद्यनाथ मंदिर है, नौलखा मंदिर है, सत्संग आश्रम है, उसके बाद लीला मंदिर है, उसके बाद देवसंघ मठ है और तपोवन भी कहाँ पर है, तो ये देवघर में स्थित है। इसके अलावा श्रावणी मेला जो कि सबसे बड़ा मेला ये कहाँ पर लगता है, ये भी देवघर में ही लगता है। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। लातेहार जिला का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 3622 वर्ग किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Option number A is correct one, option number A. अगर हम लोकेशन की बात करते हैं तो ये रहा लातेहार का लोकेशन, लातेहार का लोकेशन है ये। बात आई है लातेहार की, तो लातेहार से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो सारे के सारे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि लातेहार को प्रकृति का हृदय स्थली कहा जाता है। इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि यह जिला कब बना था, तो 4 अप्रैल 2001 को ये जिला बना था। कुछ इंपॉर्टेंट पर्यटन स्थल की बात करते हैं तो पर्यटन स्थल में बेतला नेशनल पार्क है, सुगवा वाटरफॉल है, मिर्चैया वाटरफॉल है और बूढ़ा घाघ वाटरफॉल भी यहीं पर है। इसके अलावा ताता पानी गर्म जलकुंड भी लातेहार में है। मैं बात कर रहा हूँ ताता पानी के, लेकिन अगर तपात पानी की बात की जाए तो ये दुमका में है। इसके अलावा लातेहार में ही नेतरहाट आवासीय विद्यालय है, जिसकी स्थापना कब हुई थी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्थापना हुई थी 15 नवंबर उन्नीस को चार्ल्स नेपियर के द्वारा। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा लातेहार में नगर मंदिर है, साई मंदिर भी कहाँ पर है? तो लातेहार में है। तो थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि तीन हज़ार छः सौ बाईस वर्ग किलोमीटर भौगोलिक क्षेत्रफल है लातेहार का। ठीक है गाइस, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। बरहेट घाटी झारखंड में निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर ए, यानी कि साहेबगंज जिले में स्थित है। So option number A is correct one. अगर इसके लोकेशन की बात करते हैं तो ये देखिए साहेबगंज का लोकेशन है। अब देखिए साहेबगंज से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है सारे के सारे हम एक साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि साहेबगंज को बंगाल का प्रवेश द्वार कहा जाता है और इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि जिला कब बना था, तो सत्रह मई उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी को ये जिला बना था। साहेबगंज में ही है तेलियागढ़ का किला। इसके अलावा कुछ प्रमुख पर्यटन स्थल की बात करते हैं तो उधवा पक्ष बिहार है, मोती झरना है, डामाकोल जलप्रपात है, उसके बाद जीवाश्म उद्यान भी कहाँ पर है, तो ये साहेबगंज में है। और साहेबगंज एकमात्र ऐसा जिला है जहाँ से गंगा नदी होकर बहती है। इसके अलावा कुछ और इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं तो सिद्धू कान्हू का जन्म स्थल भी कहाँ पर है, तो ये साहेबगंज ही है। याद रखिएगा साहेबगंज में भी कहाँ पर, बरहेट प्रखंड के भोगनाडीह स्थान पर ये सिद्धू कान्हू का जन्म स्थान है। इसके अलावा बात करते हैं तो दो हज़ार सत्रह में नरेंद्र मोदी ने कुल बाईस सौ छब्बीस करोड़ की लागत से साहेबगंज में गंगा नदी के नदी पर क्या किया था कि एक पुल का शिलान्यास किया था। और इस पुल का नाम इम्पोर्टेंट है कि इस पुल का नाम क्या रखा गया था, तो इस पुल का नाम रखा गया था गाइस मनिहारी पुल। ठीक है, और इसी गंगा नदी के तट पर माघ पूर्णिमा के दिन माघी पूर्णिमा मेला भी लगता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है साहेबगंज में। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर फाइव की। किस वर्ष लोहरदगा को जिले का दर्जा मिला था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अट्ठारह मई उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी को लोहरदगा जिला बना था। So option number D is correct one. अब देखिए लोकेशन की बात करते हैं तो ये रहा लोहरदगा का लोकेशन। ठीक है, अब लोहरदगा से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है सारे के सारे हम एक साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि लोहरदगा जिला कब बना था, तो अठारह मई उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी को लोहरदगा जिला बना था। और लोहरदगा में ही स्थित है अखिलेश्वर धाम। अखिलेश्वर धाम कहाँ पर है, तो लोहरदगा में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट जलप्रपात की बात करें तो यहाँ पे जलप्रपात है घड़घड़िया जलप्रपात, नींदी जलप्रपात, लावा पानी जलप्रपात और केकरांग जलप्रपात भी कहाँ पर है, तो ये लोहरदगा में है। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। निम्नलिखित में से किन दो राज्यों के साथ झारखंड अपनी पश्चिमी सीमाओं को साझा करता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस, ऑप्शन नंबर अगर हम यहाँ पे देखना चाहिए, ये रहा झारखंड का लोकेशन और ये रहा छत्तीसगढ़, ये छत्तीसगढ़ है और आपका ये उत्तर प्रदेश है। ठीक है, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश, यानी हम कह सकते हैं कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। इसके अलावा अगर बात करेगा तो यहाँ पे आपको बिहार देखने को मिलेगा, ये देखिए बिहार का लोकेशन है, इधर आपका वेस्ट बंगाल है, उड़ीसा है, छत्तीसगढ़ है और उत्तर प्रदेश है। तो ऑप्शन के अनुसार इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, option number A. So option number A is correct one.
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर सेवन की। निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला किसी भी पड़ोसी राज्य के साथ अपनी सीमाओं को साझा नहीं करता है? तो देखिए यहाँ पे आपको खूंटी देखने को मिल रहा है जो किसी भी राज्य के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं कर रहा है। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, खूंटी। अब बात आई है खूंटी की। अब खूंटी से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है सारे के सारे एक साथ हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले खूंटी को कहा जाता है लाह नगरी, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि यह जिला कब बना था, तो 12 सितंबर 2007 को ये जिला बना था। हालांकि 2007 को रामगढ़ भी जिला बना था, ठीक है। और, और खूंटी की हम बात करते हैं तो यहाँ पे उली हातू भी यहीं पर है, खूंटी में है, जहाँ पर बिरसा मुंडा का जन्म स्थल है। उसके बाद डोम्बारी बुरु जो कि काफ़ी फेमस स्थान है, ये भी खूंटी में ही है। उसके बाद पंचघाघ जलप्रपात और बिरसा मृग विहार, ये सारे के सारे खूंटी में ही है। एक जलप्रपात आपको याद रखना चाहिए कि पेरवा घाघ जलप्रपात भी कहाँ पर है, ये खूंटी में है। और खूंटी से ही बिलोंग करते हैं करिया मुंडा। करिया मुंडा जिनको 2019 में क्या मिला था, पद्म भूषण पुरस्कार मिल चुका था, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। केसो, अक्टो, गुरियो, गुनखा नदी किस नदी की मुख्य सहायक नदियां हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बराकर नदी की सहायक नदियां हैं। So option number C is correct one. अब देखिए हम बराकर नदी के उद्गम स्थल की बात करते हैं तो छोटा नागपुर के पद्मा से ये निकलती है, पद्मा से निकलती है। अपवाह क्षेत्र की बात करते हैं तो अपवाह क्षेत्र है हजारीबाग, उसके बाद गिरिडीह और धनबाद इसका अपवाह क्षेत्र है। अगर मुहाना की बात की जाए, मुहाना की बात की जाए तो मुहाना है दामोदर नदी, और दामोदर नदी की भी अगर मुहाना बात करते हैं तो हुगली नदी है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की, शंख नदी की, तो शंख नदी कहाँ से निकलती है, ये गुमला के चैनपुर नामक स्थान से निकलती है। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी की, यानी कि सोन नदी की, तो सोन नदी कहाँ से निकलती है, ये ये निकलती है अमरकंटक की पहाड़ी मध्य प्रदेश से। मुहाना इसका गंगा नदी है, गंगा नदी। अच्छा, सोन नदी को और किस किस नाम से जाना जाता है, तो आपको याद होना चाहिए कि इसको हिरण्यवाह के नाम से जाना जाता है और सोनभद्र के नाम से भी जाना जाता है। वहीं पे अगर हम मयूराक्षी नदी की बात करते हैं तो ये देवघर से निकलती है त्रिकुट पहाड़ी से, ठीक है गाइस। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर क्या हो जाएगा, बराकर नदी, यानी option number C is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। जामताड़ा झारखंड का एक जिला है जिसे पृथक करके बनाया गया है, किसे बनाया गया है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दुमका से अलग करके बनाया गया है। So option number B is correct one, option number B. अब बात आई है जामताड़ा की, तो जामताड़ा से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हो सकते हैं सारे के सारे हम एक साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहली बात ये कि जामताड़ा को सांपों का घर कहा जाता है और इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि जामताड़ा जिला कब बना था, तो 2001 में जामताड़ा जिला बना था, ठीक है। अच्छा, लोहरदगा के अलावा बॉक्साइट जामताड़ा में भी पाया जाता है, ये आप याद रख सकते हैं। साथ ही साथ पर्वत विहार पार्क भी कहाँ पर है, तो ये जामताड़ा में है, ठीक है। यानी कि क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि Dumka is correct one.
नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। झास्को एम पी एफ का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उन्नीस में किया गया था। So option number A is correct one, option number A. अगर हम फुल फॉर्म की बात करते हैं तो फुल फॉर्म क्या होता है? Jharkhand state cooperative black marketing and procurement federation limited. ये स्थित कहाँ पर है? ये रांची में पुरुलिया रोड में स्थित है। अब बात आई है रांची की, तो रांची से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं। तो सबसे पहले कि रांची जिला कब बना था, यानी कि इसकी स्थापना कब हुई थी? स्थापना हुई थी अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। और अमरेश्वर धाम भी कहाँ पर है? रांची में है। अमरेश्वर धाम की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि शुरुआत में हमने बात किया था अखिलेश्वर धाम के बारे में, जो कि लोहरदगा में है। इसके अलावा कुछ और पर्यटन स्थल है, धार्मिक स्थल है रांची में। पहाड़ी मंदिर है, जगन्नाथ मंदिर है, उसके बाद अमरेश्वर धाम हमने बताया, फिर उसके बाद दादा दादी पार्क है, ऑक्सीजन पार्क है। इसके अलावा शेख बिहारी स्टेडियम भी कहाँ पर है? तो रांची में है। और रांची को जलप्रपातों का शहर कहा जाता है और झारखंड का शिमला भी किसे कहा जाता है? तो रांची को कहा जाता है। पहला क्वेश्चन है, वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लातेहार है। So option number C is correct one. अब देखिए बात करते हैं वन रिपोर्ट 2019 से संबंधित जितने भी फैक्टर अराइज हो सकते हैं सारे के सारे हम एक साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहली बात यह कि ये वन रिपोर्ट हर दो साल में देहरादून के द्वारा जारी किया जाता है। उसके बाद राज्य का वन क्षेत्रफल, कुल वन क्षेत्रफल की बात करेंगे तो ये है तेईस हज़ार छः सौ ग्यारह किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं सर्वाधिक प्रतिशत वाला जिला कौन सा है तो ये लातेहार है। कितना है? तो याद रखिएगा 56.08%। वहीं पे सबसे कम अगर बात करते हैं, सबसे कम अगर हम बात करते हैं तो सबसे कम है जामताड़ा में, कितना है? 5.56% है, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं कि सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है तो ये है पश्चिमी सिंहभूम। इसका क्षेत्रफल की अगर हम बात करते हैं, पश्चिमी सिंहभूम के क्षेत्रफल की बात करते हैं तो इसका टोटल क्षेत्रफल कितना है तो याद रखिएगा तैंतीस सौ छियासठ किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं कि सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है तो ये जिला है जामताड़ा। कितना है? ये है hundred point six six four kilometre square है, ठीक है। वहीं पे अगर हम चतरा की बात करते हैं, चतरा की, तो चतरा में 2017 के अपेक्षा 2019 में सर्वाधिक वृद्धि हुआ है। कितना किलोमीटर स्क्वायर हुआ है तो याद रखिएगा 11.35 किलोमीटर स्क्वायर इसमें सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी हुआ है। वहीं पे अगर हम रामगढ़ की बात करते हैं तो रामगढ़ में किसी भी तरह का कोई भी चेंजिंग नहीं हुआ है, कोई भी वृद्धि नहीं हुआ है अगर हम 2017 से कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर क्या हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर है, यानी कि लातेहार। वहीं पे हमने बात किया था पश्चिमी सिंहभूम के बारे में कि सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, तो ये पश्चिमी सिंहभूम है। कितना है?
किलोमीटर स्क्वायर है। ठीक है, उसके बाद रामगढ़ के बारे में हमने डिस्कस किया कि रामगढ़ में 2017 की अपेक्षा किसी भी तरह का कोई भी चेंजिंग नहीं हुआ है। वहीं पर सर्वाधिक वृद्धि दर्ज किया गया है कहाँ पर? चतरा में किया गया है। कितना किया गया है? तो ग्यारह दशमलव तीन पाँच किलोमीटर स्क्वायर। ठीक है गाइस, नेक्स्ट अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। हुंडरू जलप्रपात के जल प्रवाह किस नदी से है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर सी, यानी कि स्वर्ण रेखा नदी से है। So option number C is correct one, option number C. अब देखिए अगर बात करते हैं स्वर्ण रेखा नदी की तो इसकी कुल लंबाई कितनी है? कुल लंबाई है गाइस 470 किलोमीटर। ठीक है, अगर हम बात करते हैं इसके उद्गम की तो उद्गम कहाँ से है? रांची के नगड़ी प्रखंड से इसका उद्गम है और एकमात्र ऐसी नदी है जो कि स्वतंत्र रूप से कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है। सहायक नदी की अगर हम बात करते हैं तो कांची है, खरकई है, जुमारू है, राड़ू है और संजय नदी है। तो ये सारी की सारी नदियाँ क्या हैं? सहायक नदियाँ हैं स्वर्ण रेखा नदी की। ठीक है गाइस, अब हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की, यानी कि दामोदर नदी की अगर हम बात करते हैं तो दामोदर नदी कहाँ से निकलती है गाइस? ये लातेहार के टोरी, और टोरी में भी कहाँ? चूल्हा पानी स्थान से ये निकलती है। मुहाना की अगर हम बात करते हैं तो मुहाना है हुगली नदी, जो कि वेस्ट बंगाल में बहती है, आप ऑलरेडी जानते हैं। और इसका कुल लंबाई की बात करते हैं तो कुल लंबाई कितनी है गाइस? तो पाँच सौ बानवे किलोमीटर इसका कुल लंबाई है। लेकिन अगर हम झारखंड में कुल लंबाई की बात करते हैं तो दो सौ नब्बे किलोमीटर है। ठीक है, इसके अलावा अगर अपवाह क्षेत्र की बात की जाए तो अपवाह क्षेत्र कितना है गाइस? याद रख लीजिएगा बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर इसका अपवाह क्षेत्र है। इसके अलावा और भी अगर हम बात करें दामोदर नदी से रिलेटेड तो और भी याद रख सकते हैं कि इसे बंगाल का शोक कहा जाता है और देव नदी के नाम से भी इनको जाना जाता है। ठीक है, दामोदर नदी को। इसके अलावा बात करते हैं तो सर्वाधिक प्रदूषित, सर्वाधिक लंबी और सर्वाधिक बड़ी नदी भी कौन सी है झारखंड की? तो ये दामोदर नदी है। ठीक है गाइस, अगर हम ऑप्शन नंबर बी की बात करते हैं, ब्राह्मणी नदी की बात करते हैं, तो इसका उद्गम कहाँ से है गाइस? उद्गम की बात करें तो ये दुधवा पहाड़ी दुमका से निकलती है। मुहाना की अगर बात करते हैं तो मुहाना कौन सा है? हुगली नदी है। अगर सहायक नदी की बात की जाए गाइस तो गुमरो है और एरो है, ये दो नदियां हैं जो मुख्य रूप से इसके सहायक नदियां हैं। ठीक है, उसके बाद अगर हम ऑप्शन नंबर डी की बात करना चाहें तो ऑप्शन नंबर डी क्या दिया हुआ है गाइस? मयूराक्षी नदी है। अगर हम मयूराक्षी नदी की बात करते हैं तो मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है गाइस? त्रिकुट पहाड़ी देवघर से ये निकलती है। मुहाना की बात करते हैं तो मुहाना कहाँ पर है? हुगली नदी है। और सहायक नदी की अगर हम बात करते हैं तो टिपरा और भामरी आप याद रख सकते हैं, टिपरा और भामरी। और एकमात्र ऐसी नदी है ये जो कि नौका गम्य के लिए काफ़ी फेमस है। और हिजला मेला भी कहाँ पे लगती है? तो मयूराक्षी नदी के किनारे दुमका में लगती है और मोर नदी के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, इस चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। जुबली पार्क किस शहर में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जमशेदपुर शहर में है। So option number B is correct one. अब देखिए जमशेदपुर से रिलेटेड कुछ फैक्ट की हम बात करते हैं तो जमशेदपुर को कारखानों का शहर कहा जाता है, इस्पात नगरी के नाम से जाना जाता है और भारत का पीट्सबर्ग भी कहा जाता है किसे? जमशेदपुर को।
और जमशेदपुर में ही है कीनन स्टेडियम। इसके अलावा मोहन आहूजा स्टेडियम है, J R D Tata sports complex भी कहाँ पर है, तो ये जमशेदपुर में है। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की, रांची की, तो रांची को क्या कहा जाता है गाइस? ये जलप्रपातों का शहर कहा जाता है, झारखंड का शिमला कहा जाता है। और झारखंड में रांची जिले की स्थापना कब हुई थी गाइस? तो याद रखिएगा अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। और झारखंड में ही है अमरेश्वर धाम। हालांकि हमने अखिलेश्वर धाम के बारे में डिस्कस किया था पहले ही वीडियो में, तो अखिलेश्वर धाम कहाँ पर है, तो लोहरदगा में है। और झारखंड धाम कहाँ पर है, तो ये गिरिडीह में है, ये भी याद रख सकते हैं। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट स्टेडियम की बात करते हैं रांची में, तो शेख भिखारी स्टेडियम है, जयपाल सिंह स्टेडियम है, रेलवे स्टेडियम और एस्ट्रो टर्फ स्टेडियम भी कहाँ पर है, तो ये रांची में है। इसके अलावा बिरसा मुंडा स्टेडियम भी रांची में है। एच ई सी का नाम आपने सुना होगा, एच ई सी जो कि हटिया रांची में स्थित है, जिसकी स्थापना 1958 को हुई थी। ये भी कहाँ पर स्थित है, तो ये भी रांची में स्थित है। और रांची के मुरी में एल्यूमिनियम उद्योग भी स्थित है, जिसकी स्थापना 1938 में हुई थी, आप देख लीजिएगा। उसके अलावा सूर्य मंदिर बुंडू रांची में ही स्थित है। ठीक है गाइस, ओके। चलिए अगर बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, गिरिडीह की अगर हम बात करते हैं तो देखिए गिरिडीह जैन तीर्थंकरों का निर्वाण भूमि कहा जाता है गिरिडीह जिला को। और गिरिडीह जिला कब बना था गाइस, तो याद रखिएगा 1956 में ये जिला बना था गिरिडीह। ठीक है, इसके अलावा आप बात कर सकते हैं गिरिडीह के बारे में कि खंडोली पहाड़ी है, खंडोली डैम है, उसरी जलप्रपात भी कहाँ पर है, गिरिडीह में है। गिरिडीह में एक फेमस पारसनाथ है, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो इसकी ऊंचाई पूछ लिया जाता है गाइस, तो ऊंचाई याद रखिएगा कि 1365 मीटर इसकी ऊंचाई है, मीटर में अगर हम बात कर रहे हैं। लेकिन अगर हम फीट में बात करते हैं तो 4478 फीट है, अगर हम फीट में बात कर रहे हैं। ठीक है, अगर पूछा जाए कि पारसनाथ पहाड़ी का निर्माण किससे हुआ है, तो पायरोक्सिन ग्रेनाइट के कठोर चट्टान से हुई है और यह हजारीबाग के निचले पठार में स्थित है, ये भी याद रख सकते हैं। और ये पारसनाथ पहाड़ी जो है वो तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ से संबंधित है, ये भी याद रख सकते हैं। और अभी हमने बताया कि गिरिडीह में ही झारखंड धाम स्थित है, उसरी जलप्रपात स्थित है। इसके अलावा बाबूलाल मरांडी का आपने नाम सुना होगा, ये भी गिरिडीह से ही बिलोंग करते हैं। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर सी की धनबाद की, तो धनबाद से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हो सकता है सारे के सारे हम एक साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात यह है कि धनबाद को काले हीरे की नगरी कहा जाता है और इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि धनबाद जिला कब बना था गाइस, तो याद रखिएगा 1956 में ये क्या बना था, जिला बना था। इसके अलावा कतरास का किला भी आपको धनबाद में देखने को मिलेगा। उसके बाद कुछ पर्यटन स्थल की बात करते हैं तो शक्ति मंदिर है, भूफोर मंदिर है, लिलोरी मंदिर, झिनझिनी मंदिर और कुमार धोबी गिरजाघर भी कहाँ पर है, तो ये धनबाद में है। इसके अलावा कुछ और पर्यटन स्थल की बात करें तो तोपचाची झील है, तोपचाची अभ्यारण्य है, मैथन बांध, पंचेत बांध और डिगवाडीह स्टेडियम भी कहाँ पर है, तो धनबाद में है। आपने नाम सुना होगा सिंदरी उर्वरक कारखाना का, ये भी कहाँ पर है, तो धनबाद में है। और धनबाद में ही भूली में रेलवे का प्रशिक्षण केंद्र भी स्थित है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर क्या हो जाएगा गाइस? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जमशेदपुर इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। सेंद्रा क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option number A. Option number A इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि वार्षिक सामूहिक शिकार है, यानी option number A is correct one. अब देखिए सेंद्रा का अर्थ की बात करते हैं तो इसका अर्थ होता है गाइस शिकार, शिकार इसका अर्थ होता है, ठीक है। अगर हम बात कर रहे हैं तो इस अवसर पर आदिवासी लोग क्या करते हैं कि जो दलमा की वन देवी है उसकी पूजा करते हैं, ठीक है, आदिवासी लोग। इसके अलावा बात करते हैं तो इसमें क्या किया जाता था पहले इस त्यौहार में कि जितने भी खूंखार जानवर होते थे जंगलों में उसको सेंद्रा पर्व के अवसर पर मार दिया जाता था, ठीक है, शिकार कर दिया जाता था। लेकिन अभी वर्तमान समय में क्या है, ये शिकार करने पर प्रतिबंध हो गया, अब ये शिकार नहीं होता है, ठीक है। अगर आयोजन की बात करिएगा तो ये किस जनजाति के द्वारा आयोजन किया जाता है, तो याद रखिएगा उरांव जनजाति के द्वारा आयोजन किया जाता है। साल में तीन बार, तीन बार किया जाता है। देखिए कब कब किया जाता है, तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले किया जाता है बैसाख माह में सुंदरा के नाम से जाना जाता है, सुसेंद्रा के नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले बैसाख माह में सुसेंद्रा के नाम से जाना जाता है। दूसरी बार आयोजित किया जाता है फागुन माह में, फागुन माह में, और फागुन माह में इसे सेंद्रा के नाम से जाना जाता है। और तीसरी बार कब आयोजित किया जाता है, तो तीसरी बार आयोजित होता है वर्षा ऋतु में, जिसमें जेठ शिकार के नाम से जाना जाता है, जेठ शिकार के नाम से, ठीक है गाइस। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर क्या हो गया गाइस, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सामूहिक शिकार। So option number A is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। टुसु महोत्सव निम्नलिखित त्यौहार में से किसके साथ मनाया जाता है? तो पाँच का करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option number C. Option number C इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा Makar Sankranti. So option number C is correct one. अब देखिए हम बात करते हैं टूसू त्यौहार की, तो टूसू का अर्थ क्या होता है गाइस? टूसू का अर्थ होता है कुंवारी, कुंवारी इसका अर्थ होता है, ठीक है। और इस अवसर पर क्या होता है कि इस अवसर पर जो लड़कियां हैं वो क्या करती हैं, बांस का फ्रेम बनाती हैं, बांस का फ्रेम को तैयार करती है, सजाती हैं। और ये जो त्यौहार होता है गाइस ये सूर्य पूजा से संबंधित है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की बात कर लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए क्या है गाइस? ऑप्शन नंबर ए है सरहुल। अगर हम सरहुल के बारे में बात करते हैं तो जनजातियों का सबसे बड़ा त्यौहार है, सबसे बड़ा त्यौहार है जनजातियों का, ठीक है। हालांकि अलग अलग जनजाति में इसे अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे उरांव जनजाति में खद्दी या सद्दी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद फिर बात करेगा संथाल जनजाति में बा परब के नाम से जाना जाता है, बा परब के नाम से। इसके अलावा बात करते हैं खड़िया जनजाति में जंकोर के नाम से जाना जाता है गाइस, जंकोर के नाम से। और ये फूलों का त्यौहार है। और कौन सा फूल का पूजा होता है तो याद रख लीजिएगा उस फूल का नाम है सर्रई, और ये सखुआ का फूल होता है, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, अगर हम ऑप्शन नंबर डी की बात करना चाहें, कर्मा की बात करना चाहें, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी बहुत बार क्वेश्चन बना हुआ है। तो कर्मा की अगर बात करते हैं तो मुख्य रूप से आप ये याद रखिएगा कि दो तरह का कर्मा होता है, एक राजकर्मा होता है और एक देश कर्मा होता है, ठीक है। राजकर्मा के बारे में अगर हम बात करते हैं, राजकर्मा के बारे में, तो ये घरों में मनाया जाता है और जो देश कर्मा है वो सामूहिक रूप से जो सांस्कृतिक स्थान होता है अखाड़ा या अखड़ा, वहाँ पर इसको मनाया जाता है। कब मनाया जाता है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कब मनाया जाता है तो याद रखिएगा भादो माह के शुक्ल पक्ष के एकादशी को मनाया जाता है कर्मा, तो ये याद रख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर क्या हो गया गाइस? क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मकर संक्रांति, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। The grammatical construction of the Ho language का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1840 ईस्वी में हुआ। So option number D is correct one. वहीं पे अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की, यानी कि 1902 में किसका प्रकाशन हुआ था, याद रख लीजिएगा कि फोकलोर ऑफ द कोल्हान जो कि प्रथम लोकगीत है, ये 1902 में प्रकाशित हुआ था। किसके द्वारा अगर पूछ लिया जाए किसके द्वारा, तो याद रखिएगा एन के बोस के द्वारा, एन के बोस के द्वारा प्रकाशित किया गया था 1902 ईस्वी में फोकलोर ऑफ द कोल्हान जो कि प्रथम लोकगीत है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी की, तो 1905 ईस्वी में प्रकाशन हुआ था ग्रामर ऑफ द कोल, किसके द्वारा किया गया था, यानी कि इसके लेखक कौन है, तो याद रखिएगा ए नोटरोट है, ए नोटरोट, ठीक है। इसके अलावा 1930 के बारे में अगर हम बात करना चाहें तो 1930 में किसका प्रकाशन हुआ था गाइस, याद रखिएगा इंसाइक्लोपीडिया मुंडारिका का, किसके द्वारा लिखा गया है, तो याद रखिएगा ये होपमैन के द्वारा लिखा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी 1840 में, ठीक है गाइस। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की, इसको गुफाएं कहाँ स्थित हैं, तो इसका आंसर आई होप सभी कोई जानते होंगे कहाँ स्थित है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा Hazaribagh. So option number A is correct one, Hazaribagh, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि हजारीबाग में कौन-कौन से अवशेष मिले हैं और कहाँ-कहाँ मिले हैं, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन बनते भी हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसको से क्या-क्या मिला है। तो सबसे पहली बात ये कि इसको है कहाँ पर गाइस, तो ये हजारीबाग में है। और यहाँ से मिला क्या-क्या है, तो देखिए सबसे पहले अवशेष मिला है बड़े पत्थरों पर आदि मानव द्वारा निर्मित चित्र मिला है यहाँ से। इसके अलावा यहाँ से मिला है खुला सूर्य मंदिर और शैल चित्र दीर्घा भी कहाँ से मिला है, तो इसको हजारीबाग से मिला है। अब हजारीबाग में ही कुछ इंपॉर्टेंट स्थान और भी है जहाँ से अवशेष मिले हैं, जैसे सीतागढ़ पहाड़ का आपने नाम सुना होगा, ये भी हजारीबाग में स्थित है, हजारीबाग में। और यहाँ से क्या-क्या मिला है, तो बौद्ध मठ के अवशेष मिले हैं, कहाँ से, सीतागढ़ पहाड़ से। इसके अलावा और भी हम बात कर सकते हैं, जैसे अगर हम बात करते हैं दूध पानी से, दूध पानी भी कहाँ पर है, तो ये हजारीबाग में है। और यहाँ से क्या मिला है, तो आठवीं शताब्दी के अभिलेख मिले हुए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक और स्थान आप याद रख सकते हैं दुमदुमा, दुमदुमा भी हजारीबाग में है। और यहाँ से क्या मिला है गाइस, याद रख लीजिएगा शिवलिंग मिला है यहाँ से, शिवलिंग, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर क्या हो जाएगा गाइस, अगर हम सही आंसर की बात करते हैं तो इसको गुफाएं कहाँ स्थित हैं, तो हजारीबाग इसका बिल्कुल सही आंसर है, option number A is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की।
किस जनजाति में ग्राम के मुखिया को मुकद्दम बोला जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर डी, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बैगा जनजाति में। अब देखिए बैगा जनजाति के बारे में बात करते हैं तो इसका निवास स्थान कहाँ पर है गाइस? तो पलामू में है, गढ़वा में है और रांची में आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगा। इसके अलावा बात करते हैं तो इसके इसमें प्रचलित विवाह कौन सा है? तो मंगनी, मंगनी इसमें प्रचलित विवाह है, ये याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं यानी कि चेरो जनजाति की बात करते हैं तो चेरो जनजाति को बारह और तेरह हज़ारी के नाम से जाना जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा और भी आप याद रख सकते हैं चेरो जनजाति से रिलेटेड कि चेरो जनजाति में वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? तो दस्तूरी कहा जाता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कंवर जनजाति से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन की, तो कंवर जनजाति जो कि झारखंड की इकतीसवीं जनजाति, हालांकि बत्तीसवीं जनजाति कोल जनजाति है, आप याद रख सकते हैं। ये दोनों ही जनजाति को मान्यता कब मिली थी भारत सरकार के द्वारा? तो आठ जनवरी, आठ जनवरी दो हज़ार तीन को इसको मान्यता मिल गई थी। अगर हम कंवर जनजाति के बारे में बात कर रहे हैं तो इसका निवास आपको पलामू में, गुमला में और सिमडेगा में ज़्यादातर देखने को मिलेगा। और इसके वधु मूल्य भी इंपॉर्टेंट है। वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? तो सुखदाम कहा जाता है, सुखदाम कहा जाता है इसके वधु मूल्य को, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि ग्राम पंचायत के मुखिया को क्या बोला जाता है? तो याद रख लीजिएगा सयाना बोला जाता है। सयाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, सयाना बोला जाता है। और पुजारी को बोला जाता है बैगा, बैगा बोला जाता है पुजारी को। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट अब हम बात करते हैं हो जनजाति के बारे में, ऑप्शन नंबर सी के बारे में बात करते हैं। तो हो जनजाति क्या है? झारखंड की चौथी सबसे बड़ी जनजाति है। अब देखिए पहली बात करते हैं तो संथाल जनजाति है, दूसरा उरांव जनजाति है और तीसरा मुंडा जनजाति है। उसके बाद हो जनजाति है जो कि झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति है, चौथी सबसे बड़ी जनजाति। ठीक है, इसके बारे में बात करें तो इसकी प्रजाति कौन सी है? तो प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड प्रजाति से बिलोंग करता है हो जनजाति। इसके अलावा इसके लिपि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लिपि बहुत बार पूछ लिया जाता है तो लिपि याद रख लीजिएगा, बारंग चीती इसका लिपि है, बारंग चीती। निवास के बारे में अगर हम बात करेंगे कि निवास कहाँ पर है तो निवास इसका कहाँ है गाइस? निवास आपको पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला में ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा हो जनजाति की अगर हम बात कर रहे हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की, आला उदह जनजाति के नायक व्यक्तित्व कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस? ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि Banjara. So option number A is correct one, option number A. अब देखिए बंजारा जनजाति के बारे में अगर हम थोड़ा सा बात करते हैं तो इस जनजाति को घुमक्कड़ जनजाति कहा जाता है, घुमक्कड़ जनजाति कहा जाता है, ये आप याद रख सकते हैं। भाषा इंपॉर्टेंट है गाइस, इसका भाषा थोड़ा सा अलग है, लंबारी इसका भाषा है, लंबारी। ठीक है, इसके अलावा वधु मूल्य उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? तो हरजी कहा जाता है गाइस, हरजी कहा जाता है इसके वधु मूल्य को। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन है, बथुड़ी जनजाति को किस नाम से जाना जाता है या बथुड़ी जनजाति को क्या बोला जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option number A. Option number A इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि भूमिज बोला जाता है। So option number A is correct one. अब देखिए भूमि जनजाति की बात करते हैं तो जो बथुड़ी जनजाति है गाइस, पहले बथुड़ी जनजाति के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो बथुड़ी जनजाति खुद को क्या कहती है? ये भूया का पूर्वज कहती है, भूया का पूर्वज, ठीक है। अच्छा, पुजारी इंपॉर्टेंट है, पुजारी को क्या बोला जाता है? तो देहरी बोला जाता है इसके पुजारी को, देहरी, ठीक है। अच्छा, बथुड़ी जनजाति में जो प्रमुख वाद्य यंत्र होते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं अक्सर, तो कौन कौन सा है? तो याद रख लीजिएगा झाल और मांदर, झाल और मांदर इसके प्रमुख वाद्य हैं। अब हम बात कर लेते हैं भूमिज जनजाति के बारे में, भूमिज के बारे में भी हम बात कर लेते हैं। और देखिए भूमिज जनजाति से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इसे जनजाति का हिंदू संस्करण कहा जाता है। हिंदू संस्करण किसे कहा जाता है जनजातियों का? तो भूमिज जनजाति को कहा जाता है। और, और इम्पोर्टेंट ये है कि भूमिज जनजाति को धनबाद में क्या कहा जाता है? तो धनबाद में इसको सरदार के नाम से जाना जाता है, सरदार के नाम से, ये भी याद रख सकते हैं। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि भूमिज जनजाति में पंचायत के मुखिया को क्या कहा जाता है? तो प्रधान कहा जाता है, याद रख लीजिएगा, प्रधान कहा जाता है। और पुजारी को क्या कहा जाता है? तो पुजारी को लाया कहा जाता है गाइस, लाया। अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आप यहाँ से याद रख सकते हैं कि मुगल काल में इस जनजाति को चुहाड़ कहा जाता था, ठीक है, चुहाड़ कहा जाता था भूमिज जनजाति को। पहला क्वेश्चन है, उत्तर से दक्षिण में झारखंड के जिलों का सही क्रम क्या है? अगर हम मैप को देखने की कोशिश करें तो आपको पता लगेगा कि साहेबगंज है, पाकुड़ है, दुमका है, उसके बाद जामताड़ा है, धनबाद है, बोकारो है, यानी कि ऐसा सीरीज़ हमें देखने को मिल रहा है। और ऐसे सीरीज़ के साथ ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। So option number D is correct one. साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं कि उत्तर से उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण टोटल डिस्टेंस कितना है गाइस? तो 380 किलोमीटर है, 380 किलोमीटर। वहीं पे अगर हम बात करते हैं पूरब से पश्चिम डिस्टेंस की तो ये कितना है? तो याद रखिएगा 463 है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं कि उत्तर में, उत्तर में कौन सा राज्य है? तो उत्तर में बिहार है, इधर आपको वेस्ट बंगाल देखने को मिलेगा, इधर ओडिशा है, साथ ही साथ इधर छत्तीसगढ़ देखने को मिलेगा, और यहाँ पर जो एक गढ़वा के साथ सीमा बनाता है उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Sahebganj, Pakur, Dumka, Jamtara. Option number D is correct one. Next बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर टू की। ब्रिटिश सरकार ने किस वर्ष छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम पेश किया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1908 में, 11 नवंबर 1908 में। So option number D is correct one. अब देखिए अगर हम सी एन टी एक्ट की बात करते हैं तो इससे रिलेटेड जितने भी इन्फॉर्मेशन है हम सारे के सारे एक साथ डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात ये कि कब लागू हुआ था, तो याद रखिएगा 11 नवंबर 1908 को ये लागू हुआ था। प्रारूप की बात करते हैं तो प्रारूप तैयार हो गया था हालांकि 1903 में ही। और ब्लूप्रिंट किसने तैयार किया था ये कई बार पूछा गया तो याद रखिएगा ये जॉन एच हॉफमैन ने तैयार किया था। ये अभी चार प्रमंडलों में लागू है गाइस, उत्तरी छोटा नागपुर, दक्षिणी छोटा नागपुर, पलामू और कोल्हान प्रमंडल में, यानी कि टोटल 18 जिलों में ये लागू है। साथ ही साथ बात करते हैं तो पहला संशोधन कब हुआ था, तो याद रखिएगा 1920 में पहला संशोधन हुआ था। और लास्ट टाइम अगर पूछ लिया जाए तो 2016 में लास्ट टाइम हुआ था। और टोटल अभी तक 26 संशोधन हो चुके हैं। यानी कि हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर, तो छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम कब पेश किया गया था, तो 1908 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। झारखंड में निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत में लौह अयस्क का सबसे बड़ा एकल भंडार है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चिरिया में। So option number B is correct one, option number B. अब बात करते हैं कि चिरिया है कहाँ पर, तो याद रखिएगा ये पश्चिमी सिंहभूम में है, पश्चिमी सिंहभूम में है चिरिया। इसके अलावा लौह अयस्क की अगर हम बात कर रहे हैं तो लौह अयस्क के बारे में आपने नाम सुना होगा, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट, लिग्नाइट, ये सारे के सारे लौह अयस्क के प्रकार हैं। जिसमें अगर बात करिएगा तो देश का लगभग 23% जो हेमेटाइट टाइप का लो लौह अयस्क है ये झारखंड में पाया जाता है। और झारखंड में पाए जाने वाले 99% जो लौह अयस्क है वो हेमेटाइट प्रजाति का है, ये भी आप याद रख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप याद रखना चाहें तो ये भी याद रख सकते हैं कि झारखंड में देश के कुल खनिज भंडार का लगभग 40% उपलब्ध है, 40%, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट आंकड़ा है। इसके अलावा लौह अयस्क के उत्पादन में झारखंड का पूरे देश में तीसरा स्थान है और भंडारण में बात करते हैं तो दूसरे स्थान पर है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं तांबा के भंडारण में तो झारखंड तीसरे स्थान पर है और बॉक्साइट के भंडारण की बात करेगा तो ये सातवें नंबर पे है, ये भी आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा पश्चिमी सिंहभूम के जो दक्षिणी भाग है, जो दक्षिणी भाग है आप मैप में देख सकते हैं थोड़ा सा, ये जो दक्षिणी भाग आपको दिख रहा है ये पश्चिमी सिंहभूम का जो दक्षिणी भाग है, ये वाला दक्षिणी भाग, इसमें ज़्यादातर लौह अयस्क देखने को मिलता है। अगर हम एरिया की बात करते हैं तो आपको नोवामुंडी का खान है, गोवा है, उसके बाद पंसीबुरु है, बादाम पहाड़ है और चिरिया है। तो ये सारे क्षेत्र आपको इस वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगा जहाँ पे लौह अयस्क का भंडारण आपको सर्वाधिक देखने को मिलता है। चलिए, तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री का correct answer option number B हो जाएगा, यानी कि Chiria is correct one, option number B. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। निम्नलिखित में से कौन सी झारखंड राज्य की महत्वपूर्ण निर्यात फसल है? मेरे ख्याल से इसका आंसर सभी कोई जानते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पपीता। So option number B is correct one, option number B, option number B इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर फाइव की। फाइव नंबर क्वेश्चन है झारखंड राज्य द्वारा पंचायती राज संस्था को मजबूत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम बनाया गया था? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि झारखंड पंचायत राज अधिनियम 2001, यानी option number C is correct one. अगर हम बात करते हैं झारखंड में पंचायती राज व्यवस्था की, तो त्रिस्तरीय यानी कि थर्ड टायर पंचायती राज व्यवस्था आपको झारखंड में देखने को मिलेगा। अगर हम पंचायती राज की बात करते हैं तो सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को ये नागौर राजस्थान में लागू किया गया था। और जो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है ये बलवंत राय मेहता की सिफारिश पर आया था। वहीं पे अगर हम दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात करते हैं तो अशोक मेहता समिति की सिफारिश पर आया था। साथ ही साथ हम बात करते हैं कि संवैधानिक दर्जा कौन से संविधान संशोधन से मिला था, तो याद रख लीजिएगा तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992 के द्वारा इसे संवैधानिक दर्जा मिला था। इसके अलावा बात करते हैं तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को ये लागू हो गया था, इसीलिए 24 अप्रैल को इसीलिए 24 अप्रैल को क्या किया जाता है कि पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा guys? Option number C. So option number C is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। अठारह सौ सत्तावन में झारखंड में किस स्थान से विद्रोह आरंभ हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा झारखंड के रोहिणी गांव में देवघर जिला, यानी option number A is correct one. अब बात करते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति झारखंड में कब स्टार्ट हुआ था, तो याद रख लीजिएगा ये 12 जून अठारह सौ सत्तावन को रोहिणी देवघर से इसकी शुरुआत हो गई थी। जिसमें अगर हम बात करते हैं कि हजारीबाग से नेतृत्वकर्ता कौन थे, तो हजारीबाग से थे सुरेंद्र शाही। सुरेंद्र शाही हजारीबाग में कब हुआ था, तो ये भी याद रख सकते हैं 30 जुलाई को हुआ था। वहीं पे अगर हम रांची में बात करते हैं तो रांची में नेतृत्व किसने किया था, तो ठाकुर विश्वनाथ सहदेव ने और पांडे गणपत राय ने किया था। कब किया था गाइस, तो 2 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को किया था। अगर हम बात करते हैं पलामू में नेतृत्व किसने किया था, तो याद रखिएगा पलामू में नेतृत्व किया था नीलांबर पीताम्बर ने। नीलांबर पीताम्बर ने। और नीलांबर पीताम्बर ने कब किया था नेतृत्व, तो ये भी याद रख सकते हैं 26 सितंबर अठारह सौ अंठावन को इन्होंने नेतृत्व किया था। और नीलांबर पीताम्बर को फांसी कब दी गई थी, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च अठारह सौ उनसठ को इनको फांसी दे दी गई थी लेस्लीगंज पलामू में। लेस्लीगंज पलामू में इनको फांसी दे दी गई थी। यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर की बात करें, यानी कि अठारह सौ सत्तावन में झारखंड में किस स्थान से विद्रोह प्रारंभ हुआ था, जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा देवघर की रोहिणी से। So option number A is correct one, option number A. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर सेवन की। झारखंड के निम्नलिखित नेताओं में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर बी, यानी कि शेख भिखारी ने। So option number B is correct one. अगर हम बात करते हैं कि रामगढ़ में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, तो एक तो शेख भिखारी ने किया था और दूसरे टिकैत उमराव ने। हालांकि चुट्टू पालू घाटी और और मांझी में 6 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को दोनों गिरफ्तार कर लिए गए और उसके बाद 8 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को चुट्टू पालू घाटी रामगढ़ में ये दोनों को फांसी दे दी गई थी। तो ये भी याद रखिएगा कब फांसी दी गई थी, ये डेट कई बार पूछा जाता है, तो याद रख लीजिएगा 8 जनवरी अठारह सौ अंठावन को फांसी दी गई थी। कहाँ पर दी गई थी? तो चुटुपालू घाटी में। ये है कहाँ पर? तो ये है रामगढ़ में। ठीक है गाइस, तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि शेख भिखारी इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। झारखंड में कार्तिक अमावस्या के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बंदना मनाया जाता है। So option number B is correct one, option number B. अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं, सरहुल की बात करते हैं, तो सरहुल के बारे में अगर हम बात करें तो सरहुल जनजातियों का सबसे बड़ा त्यौहार माना जाता है, सबसे पहली बात ये। और दूसरी बात ये कि सरहुल को अलग अलग जनजातियों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे अगर हम बात करेंगे कि उरांव जनजाति में सद्दी या खद्दी के नाम से जाना जाता है। अगर हम संथाल जनजाति की बात करें तो बा परब के नाम से जाना जाता है, बा परब के नाम से। और बात करते हैं खड़िया जनजाति में, तो खड़िया जनजाति में जंकोर के नाम से जाना जाता है। वहीं पे अगर हम टूसू त्यौहार के बारे में बात करते हैं, टूसू पर्व के बारे में बात करते हैं, तो ये मकर संक्रांति के समय मनाया जाता है। अगर हम कर्मा की बात करते हैं तो कर्मा कब मनाया जाता है गाइस, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये भादो माह के शुक्ल पक्ष के एकादशी को मनाया जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर क्या हो जाएगा? बंदना इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। So option number B is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। झारखंड सरकार द्वारा बालिकाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सी योजना शुरू की गई थी? तो नाइन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सुकन्या समृद्धि योजना। So option number C is correct one, option number C. अगर हम बात करते हैं कि इसमें टोटल अमाउंट कितना मिलता है गाइस, तो याद रख लीजिएगा चालीस हज़ार टोटल वित्तीय सहायता दिया जाता है। अच्छा, इस योजना का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि जितनी भी बालिका हैं उसके ड्रॉप आउट दर को कम करना और मातृत्व मृत्यु दर को भी कम करना इसका मुख्य उद्देश्य है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं मुख्यमंत्री लाडली योजना की, तो ये कब स्टार्ट हुआ था गाइस? तो पंद्रह नवंबर दो हज़ार ग्यारह को ये स्टार्ट हुआ था। इसके अलावा मुख्यमंत्री कन्यादान योजना की बात करते हैं तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कब स्टार्ट हुआ था? तो दो हज़ार चार को स्टार्ट हुआ था, दो हज़ार चार को। और इसमें वित्तीय सहायता कितना दिया जाता है ये भी कई बार पूछ लिया गया है, तो याद रख लीजिएगा कि तीस हज़ार तीस हज़ार प्रति कन्या आर्थिक सहायता दी जाती है किसमें? तो मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में। ठीक है, इसके अलावा अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। झारखंड राज्य में रहने वाले विकलांग लोगों के लिए झारखंड सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी पेंशन योजना शुरू की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइज ऑप्शन नंबर सी, यानी कि स्वामी विवेकानंद निःशक्त स्वावलंबन योजना। Option number C is correct one, option number C. अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की, यानी कि मेरी बेटी मेरी पहचान की, तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी गाइज? इसकी शुरुआत हुई थी जमशेदपुर के तिरिंग नामक गांव से। कब स्टार्ट हुई थी? तो दो हज़ार सोलह में ये स्टार्ट हुई थी। इसके अलावा नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के दशक के लिए झारखंड की पुरुष जनसंख्या साक्षरता दर क्या है? इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसका पहला क्वेश्चन है, मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि त्रिकुट पहाड़ी से मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल है। अगर हम बात करते हैं दुधवा पहाड़ी की तो ये दुमका में स्थित है और दुधवा पहाड़ी से ब्राह्मणी नदी का उद्गम स्थल है, ये भी आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी की, यानी कि नगड़ी की, तो नगड़ी रांची से स्वर्ण रेखा नदी का उद्गम स्थल है। अगर हम स्वर्ण रेखा नदी की बात करते हैं तो स्वर्ण रेखा नदी के किनारे ही स्थित है हुंडरू फॉल, आपने नाम सुना होगा। इसके अलावा अगर बात करते हैं तो स्वर्ण रेखा एकमात्र ऐसी नदी है जो स्वतंत्र रूप से कहाँ गिरती है? बंगाल के खाड़ी में गिरती है। अगर हम स्वर्ण रेखा नदी की सहायक नदी के बारे में बात करें तो सहायक नदी है कांची, खरकई, जमारू, राढ़ू और संजय नदी। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर सी की, यानी कि अमरकंटक की पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है, तो याद रखिएगा यहाँ से सोन नदी निकलती है। और सोन नदी का और क्या नाम है, तो याद रखिएगा हिरण्यवाह और सोनभद्र भी किस नदी का नाम है, तो सोन नदी का नाम है। अब देखिए ये जो सोन नदी है ये गढ़वा को टच करते हुए, गढ़वा को टच करते हुए गंगा नदी में मिल जाती है, यानी कि मुहाना कहाँ पर हो जाएगा, मुहाना हो जाएगा इसका गंगा नदी। वहीं पे अगर हम ऑप्शन नंबर डी की बात करते हैं, टोरी की बात करते हैं, तो टोरी लातेहार से कौन सी नदी निकलती है, तो याद रखिएगा दामोदर नदी निकलती है। देखिए लातेहार टोरी ये वाला स्थान आपको देखने को मिलेगा, यहाँ से दामोदर नदी निकलती है। अगर हम दामोदर नदी की बात करते हैं तो इसका कुल लंबाई कितना है गाइस, तो पाँच सौ बानवे किलोमीटर है। वहीं पे झारखंड में कुल लंबाई की बात करते हैं तो दो सौ नब्बे किलोमीटर है, दो सौ नब्बे किलोमीटर। अपवाह क्षेत्र की अगर बात की जाए, अपवाह क्षेत्र की, तो बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर इसका अपवाह क्षेत्र है। अगर हम सहायक नदी की बात करते हैं तो यह सहायक नदी है बराकर, कोनार, बोकारो, जमुनिया और कतरी, ये सारे के सारे नदियाँ सहायक नदियाँ हैं। इसके अलावा दामोदर नदी को क्या कहा जाता है, बंगाल का शोक कहा जाता है और देव नदी के नाम से भी जाना जाता है। आपको दामोदर नदी पर ही क्या देखने को मिलेगा, पंचेत बांध, उसके बाद मैथन बांध, तेनुघाट बांध और अय्यर बांध भी आपको कहाँ देखने को मिलेगा, दामोदर नदी में देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। झारखंड में निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला विश्व में अभ्रक के मुख्य स्रोतों में से एक है? करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कोडरमा में। So option number D is correct one. अब देखिए कोडरमा में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे उच्च कोटि का जो अभ्रक है, सफ़ेद अभ्रक जिसे रूबी अभ्रक भी कहा जाता है, सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में कहाँ पाया जाता है, तो कोडरमा में ही पाया जाता है। इसके अलावा आपको ये ग्रिड में देखने को मिलेगा अभ्रक बहुतायत मात्रा में झारखंड की अगर बात कर रहे हैं, उसके बाद हजारीबाग में, डोमचाच में, गांवा में, चटकारी में और नावाडीह में भी आपको अभ्रक देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कोडरमा की, तो कोडरमा को क्या कहा जाता है, अभ्रक नगरी या अभ्रक राजधानी कहा जाता है या चमकीला धरती भी कहा जाता है कोडरमा को। अब देखिए कोडरमा की स्थापना कब हुई थी, यानी कि कोडरमा जिला कब बना था, तो याद रखिएगा 1994 में ये जिला बना था। इसके अलावा कोडरमा में ही देवघर धाम है, कंफ्यूज नहीं होना है, देवघर धाम, बिल्कुल देवघर धाम कहाँ पर है तो कोडरमा में है। हालांकि इसके बारे में और भी हमने डिस्कस किया था कि अखिलेश्वर धाम कहाँ पर है तो लोहरदगा में है, झारखंड धाम ये गिरिडीह में है, अमरेश्वर धाम ये रांची में है, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें हमने डिस्कस किया था, लेकिन देवघर धाम अगर पूछ लिया जाए तो ये कोडरमा में है, कंफ्यूज नहीं होना है। इसके अलावा बात करते हैं तो सैनिक स्कूल का आपने नाम सुना होगा, तो सैनिक स्कूल भी कहाँ पर है तो ये कोडरमा में स्थित है। और कोडरमा किससे अलग होकर बना था तो ये भी याद रख सकते हैं, हजारीबाग से अलग होकर बना था। हजारीबाग सबसे पुराना जिला है गाइस, यानी कि 1833 ईस्वी में हजारीबाग जिला बना था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कोडरमा इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। झारखंड में निम्नलिखित में से कौन से त्यौहार में लड़कियां रंगीन कागज़ से लकड़ी या बांस के एक फ्रेम को सजाती हैं और आसपास की पहाड़ी नदी को भेंट कर देती हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टूसू पर्व के समय। अगर हम टूसू पर्व की बात करते हैं तो मकर संक्रांति के समय मनाया जाता है। वहीं पे अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं कदलेटा की, तो ये कर्मा पूजा के ठीक पहले भादो महीने में मनाया जाता है और मेढक भूत को शांत करने के लिए इसका आयोजन किया जाता है। और इस अवसर पर वृक्ष को हड़िया का चढ़ावा दिया जाता है और मुर्गी के बलि देकर चावल की खिचड़ी बनाई जाती है। और मान्यता यह भी है कि इस पूजा से फसल में कोई भी रोग नहीं लगता है, ठीक है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर सी की, यानी कि भक्ता पर्व की, तो इसमें क्या होता है तो बसंत और ग्रीष्म ऋतु में तमाड़ क्षेत्र में इसका आयोजन किया जाता है, जिसमें बूढ़ा बाबा की पूजा की जाती है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, यानी चांडी पर्व की अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, तो उरांव जनजाति द्वारा माघ पूर्णिमा के अवसर पर इस पर्व का आयोजन होता है। झारखंड निम्नलिखित में से कौन से खनिज का एकमात्र उत्पादक है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option number D. Option number D इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि प्राइम कोकिंग कोल का। So option number D is correct one. वहीं पे अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं, लौह अयस्क की बात करते हैं, तो लौह अयस्क में झारखंड उत्पादन के दृष्टिकोण से तीसरे स्थान पर है, तीसरे स्थान पर, लेकिन भंडारण के दृष्टिकोण से बात करते हैं तो दूसरे स्थान पर है। वहीं पे अगर हम बॉक्साइट की बात करते हैं तो बॉक्साइट के भंडारण में झारखंड पूरे देश में सातवें स्थान पर है। और तांबा अयस्क की हम बात करते हैं तो इसके भंडारण में झारखंड कौन से स्थान पर है, तो याद रखिएगा ये तीसरे स्थान पर है, हम भंडारण के दृष्टिकोण से अगर बात कर रहे हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं इस क्वेश्चन नंबर फाइव की। निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन अपने शुरुआती चरण में कुड़ुक धर्म के नाम से जाना गया था? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि टाना भगत आंदोलन। अब देखिए टाना भगत आंदोलन की बात करते हैं कि शुरुआत कब हुई थी गाइस, 1914 में इसकी शुरुआत हुई थी। नेतृत्व किसने किया था, तो याद रखिएगा जतरा भगत ने इसका नेतृत्व किया था। अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं खरवार आंदोलन की, तो यह कब हुआ था गाइस? यह हुआ था 1874 में। नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो याद रखिएगा भागीरथ मांझी थे। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी की, यानी कि मुंडा उलगुलान की, तो मुंडा उलगुलान कब हुआ था गाइस? याद रखिएगा ये अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ ईस्वी तक हुआ था। उन्नीस सौ ईस्वी तक किसके द्वारा नेतृत्व किया गया था? तो याद रखिएगा बिरसा मुंडा के द्वारा इसको नेतृत्व प्रदान किया गया था। इसके अलावा सफा होड़ आंदोलन की बात करते हैं तो ये अठारह सौ पचहत्तर में हुआ था। किसके नेतृत्व में हुआ था? तो ये लाल हेम्ब्रम के नेतृत्व में हुआ था। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि Tana Bhagat. So option number D is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, झारखंड का धोकरा निम्नलिखित में से किस शिल्पकला से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि धातु से संबंधित है। So option number C is correct one, option number C. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। झारखंड पंचायती राज अधिनियम दो हज़ार एक को पंचायती राज में महिलाओं के लिए आरक्षण का कितना प्रतिशत प्रदान करने के लिए संशोधित किया गया था? करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पचास प्रतिशत। So option number D is correct one, option number D. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। Tata iron and steel company के संस्थापक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर बी, यानी कि Jamshedji Tata. So option number B is correct one. अगर हम बात करते हैं कि टाटा की स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ सात ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। और बात करते हैं यहाँ पे उत्पादन कब शुरू हुआ था, अगर हम लोहे की बात करते हैं तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। और इस्पात के यानी कि स्टील का उत्पादन कब शुरू हुआ था, तो उन्नीस सौ चौदह में स्टार्ट हो गया था। इसके अलावा कुछ और भी इन्फॉर्मेशन की अगर हम बात करते हैं तो टाटा को कच्चे लोहे की प्राप्ति कहाँ से होती है, तो याद रखिएगा नोवामुंडी के खान से और गोवा से होती है। इसके अलावा और भी हम बात करते हैं तो कोयले की आपूर्ति कहाँ से होती है, तो झरिया से होती है और रानीगंज से भी होती है। रानीगंज कहाँ पर है, तो वेस्ट बंगाल में है। मैंगनीज और क्रोमाइट का कहाँ से होता है गाइस, तो चाईबासा के खान से, चाईबासा के खान से। इसके अलावा बात करते हैं कि चूना पत्थर और डोलोमाइट की आपूर्ति कहाँ से होती है, तो ये सुंदरबन ओडिशा से होती है, सुंदरबन ओडिशा से। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है, यानी कि Jamshedji Tata. So option number B is correct one, option number B. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बिरसा मुंडा के संबंध में गलत है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की। बिरसा मुंडा ने सोनोत संथाल समाज की स्थापना की थी, ये गलत है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि सोनोत संथाल समाज की स्थापना किसने की थी? तो ये शिबू सोरेन ने की थी। कब की थी? 1970 ईस्वी में की थी। यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही गलत मिल गया, मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। झारखंड में सीएसआर लागू करना मुश्किल है, निम्न में से कौन सी उन समस्याओं में से एक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इस ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि कृषि भूमि की प्रचुर मात्रा में उपलब्धता। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। अब नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। क्वेश्चन नंबर इलेवन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है, फुलडुंगरी निम्नलिखित में से किस शहर के निकट स्थित है? आपको चार ऑप्शन में एक ऑप्शन चूज करना है जो सही आंसर है, और सही आंसर को आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। इस तरीके से टोटल दस क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बिल्कुल सही समय पर मिलता रहे। पहला क्वेश्चन है, झारखंड के पहले गैर भाजपा मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शिबू सोरेन थे। अगर हम शिबू सोरेन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं तो सबसे पहले बात ये कि ये जेएमएम से हैं, यानी कि झारखंड मुक्ति मोर्चा से। अगर हम झारखंड मुक्ति मोर्चा की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो चार फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को इसकी स्थापना हुई थी, जिसमें अध्यक्ष कौन बने थे? तो विनोद बिहारी महतो इसके अध्यक्ष बनाए गए थे। और महासचिव कौन थे? तो शिबू सोरेन उसके महासचिव थे। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि शिबू सोरेन कितने बार मुख्यमंत्री बने हैं तो ये तीन बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं। कब कब बने हैं? दो हज़ार पाँच में बने थे, फिर दो हज़ार आठ में बन गए थे, उसके बाद दो हज़ार नौ में बने थे, राइट। और याद रखिएगा कि सबसे कम समय तक यानी कि न्यूनतम दस दिनों का कार्यकाल इन्हीं का नाम है झारखंड में। कब से कब तक? तो याद रख सकते हैं ये दो मार्च दो हज़ार पाँच से बारह मार्च दो हज़ार पाँच तक, यानी कि मात्र दस दिन के लिए ये सीएम बने थे, राइट। इतना याद रख सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं तो शिबू सोरेन को क्या क्या कहा जाता है, यानी उपनाम क्या क्या है, तो दिशोम गुरु है और गुरु जी है। ठीक है, अनुज कुमार सिन्हा के द्वारा तीन पुस्तकें लिखी गई हैं शिबू सोरेन के ऊपर, वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो कौन कौन सा पुस्तक है? तो दिशोम गुरु शिबू सोरेन, ट्राइबल हीरो शिबू सोरेन और सुनो बच्चों आदिवासी संघर्ष के नायक शिबू सोरेन की गाथा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा बात कर सकते हैं कि दो हज़ार चार में, दो हज़ार चार में मनमोहन सिंह की सरकार में ये कोयला मंत्री भी रह चुके हैं शिबू सोरेन। ठीक है, इसके अलावा प्रथम मुख्यमंत्री की बात करते हैं, यानी कि बाबूलाल मरांडी की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले इसका कार्यकाल पूछ लिया जाता है, तो याद रख सकते हैं पंद्रह नवंबर दो हज़ार से लेके अठारह मार्च दो हज़ार तीन तक ये सीएम रहे थे। ठीक है, काफ़ी पूछा जाता है ये डेट। इसके अलावा इन्होंने अपने खुद की पार्टी बनाई थी गाइस, कौन सी पार्टी थी? दो हज़ार छह में इन्होंने पार्टी बनाया था। हालांकि शुरुआत में जो फर्स्ट सीएम बने थे ये भाजपा से ही बने थे, लेकिन बाद में दो हज़ार छह में इन्होंने झारखंड विकास मोर्चा नामक पार्टी बनाई और दोबारा से फिर से ये दो हज़ार में भाजपा में शामिल हो गए, ठीक है, ओके। उसके बाद हम बात करते हैं अर्जुन मुंडा की। अगर अर्जुन मुंडा की बात करें तो ये दूसरे सीएम बने थे और भाजपा से बने थे। इनका कार्यकाल, पहला कार्यकाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में पूछा हुआ है, तो याद रख सकते हैं 18 मार्च 2003 से 2 मार्च 2005 तक ये सीएम रहे थे, ठीक है। और ये तीन बार, ये तीन बार सीएम रह चुके हैं, तीन बार, ठीक है। कब कब रहे हैं तो 2005 से 2006, ठीक है। उसके बाद 2010 से 2013 और शुरुआत में हमने बताया था कि 2003 से 2005, यानी कि तीन बार ये सीएम रह चुके हैं, राइट। इसके अलावा बात करते हैं तो अभी वर्तमान इनका निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है, तो खूंटी अभी वर्तमान इनका निर्वाचन क्षेत्र है, ठीक है। और बात करते हैं तो अभी वर्तमान में ये केंद्र में जनजाति मामले के कैबिनेट मंत्री हैं और भारतीय तीरंदाजी और झारखंड तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष भी हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं मधु कोड़ा की, मधु कोड़ा की बात करते हैं तो इनका कार्यकाल क्या था, तो 2006 से 2008 तक। और झारखंड के प्रथम निर्दलीय सीएम कौन थे, तो ये मधु कोड़ा का ही नाम आता है और कई बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। टोटल छः लोग मुख्यमंत्री बन चुके हैं गाइस, अगर हम व्यक्ति वाइज बात करते हैं और क्रम क्रम वाइज बात करते हैं तो टोटल ग्यारह मुख्यमंत्री बन चुके हैं, राइट। अच्छा, उसके बाद हम रघुवर दास के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है। तो इन्होंने सबसे पहले पाँच साल का कार्यकाल पूरा किया था, 2014 से 2019 तक ये सीएम रहे हैं, ठीक है, इतना याद रख सकते हैं। इसके अलावा बात करेगा तो बाबूलाल मरांडी की सरकार में ये श्रम मंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और झारखंड के प्रथम गैर आदिवासी मुख्यमंत्री भी कौन है, तो ये रघुवर दास बने हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं हेमंत सोरेन के बारे में। अगर हम हेमंत सोरेन की बात करें तो ये ग्यारहवें नंबर के मुख्यमंत्री हैं और ये दूसरे बार बने हैं। पहले बार कब बने थे, तेरह जुलाई 2013 से तेरह दिसंबर 2014 तक ये रहे थे। उसके बाद 2019 में ये दोबारा से दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं झारखंड के, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं तो 2009 में ये राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं और 2019 में इनको एक अवार्ड भी मिला है, चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड, ठीक है। हालांकि हम बात करते हैं हेमंत सोरेन की तो दो जगह से इन्होंने जीत दर्ज की थी, एक बरहेट से और एक दुमका से। हालांकि बाद में इन्होंने दुमका विधानसभा क्षेत्र से इस्तीफा दे दिया था और उपचुनाव में कौन जीत दर्ज किया है तो याद रख सकते हैं बसंत सोरेन ने यहाँ पर जीत दर्ज की है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर क्या हो गया गाइस, झारखंड के पहले गैर भाजपा मुख्यमंत्री निम्न में से कौन थे, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शिबू सोरेन इसका बिल्कुल सही आंसर है। So option number A is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू है, इनमें से कौन सा पहला कार्यकाल है जिसमें अर्जुन मुंडा झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कार्यरत रहे हैं? तो अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि 18 मार्च 2003 से 2 मार्च 2005 तक। और अर्जुन मुंडा के बारे में हमने बताया कि दूसरे क्रम के मुख्यमंत्री बने थे। ठीक है, कब से कब तक बने थे? तो 18 मार्च 2003 से 2 मार्च 2005 तक, याद रख सकते हैं। और ये तीन बार सीएम रहे हैं, ये भी आपको याद रखना है। 2005 से 6, 2010 से 2013 और 18 मार्च 2003 से 2 मार्च 2005, याद रखिएगा। और वर्तमान निर्वाचन क्षेत्र अगर पूछ लिया जाए तो खूंटी है। और वर्तमान में अभी जनजातीय मामलों के कैबिनेट मंत्री हैं और भारतीय तीरंदाजी और झारखंड तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष भी हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 18 मार्च 2003 से 2 मार्च 2005, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। झारखंड राज्य में राज्यपाल कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि रमेश बैस हैं। और रमेश बैस किस राज्य से बिलोंग करते हैं? तो छत्तीसगढ़ स्टेट से बिलोंग करते हैं। और छत्तीसगढ़ में भी कहाँ पर? तो रायपुर से ये बिलोंग करते हैं। ठीक है, अगर हम बात करते हैं प्रथम, तो प्रथम सभी जानते हैं कि प्रभात कुमार थे, झारखंड के प्रथम राज्यपाल प्रभात कुमार थे, सभी को पता है। अब उसके बाद अगर हम बात करते हैं वेद प्रकाश की, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस। वेद प्रकाश के बारे में अगर हम बात करें तो ये चौथे राज्यपाल रह चुके हैं। ठीक है, और क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इनको पद्मश्री पुरस्कार मिल चुका है और पुलिस वीरता पुरस्कार भी इनको मिल चुका है। और इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, याद रखिएगा, uncivil war pathology of terrorism in India, काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं एम ओ एच फारूक की, तो सबसे पहले इनके कार्यकाल के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो 2010 से 2011 इनका कार्यकाल था। और इम्पॉर्टेंट बात कि ये तीन बार पुदुचेरी के चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं, सैयद अहमद की बात करते हैं, तो इनका सबसे पहले कार्यकाल की बात करते हैं तो 2011 से 2015 तक रहे हैं, राइट। और इनका आत्मकथा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पगडंडी से शहर तक, काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके बाद अगर हम बात करें द्रौपदी मुर्मू की, तो द्रौपदी मुर्मू झारखंड की प्रथम महिला राज्यपाल बनी है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और रमेश बैस से पहले द्रौपदी मुर्मू झारखंड के राज्यपाल थीं। ठीक है, इतना सारा चीज़ आप याद रख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री से। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा लौह अयस्क भंडार का समृद्ध स्रोत है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पश्चिमी सिंहभूम इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और अगर हम बात करते हैं तो देश का 23% जो हेमेटाइट लौह अयस्क है वो अकेले झारखंड के पास है। ठीक है, उसके अलावा बात करते हैं तो झारखंड में पाए जाने वाले जो 99% लौह अयस्क है वो कौन सा है? तो हेमेटाइट प्रजाति की है, ये आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा लौह अयस्क के उत्पादन में झारखंड का कौन सा स्थान है? तो उत्पादन में तीसरा स्थान है, ठीक है, पूरे भारत में। और भंडारण की दृष्टि से अगर बात करते हैं तो भंडारण की दृष्टि से लौह अयस्क में झारखंड का देश में दूसरा स्थान है। ठीक है, नोवा मुंडी का खान आपने ज़रूर नाम सुना होगा, तो नोवा मुंडी का खान जो है लौह अयस्क का खान है, जो कि एशिया का सबसे बड़ा खान है, काफ़ी महत्वपूर्ण और कई बार यहाँ से पूछा हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो गया, यानी कि पश्चिमी Singhbhum is correct one, option number D. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। फाइव नंबर क्वेश्चन है, Santhal Pargana industrial area development authority Dumka यानी कि स्पाइडा का क्षेत्र निम्नलिखित कमिश्नर से किस क्षेत्र तक ही सीमित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि संथाल परगना कमिश्नर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं झारखंड में औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकार के, तो टोटल चार हैं। कौन कौन से आप जानते हैं, चार कौन कौन से हैं? तो रियाडा, आयाडा, बियाडा और स्पाइडा। ठीक है, कहाँ कहाँ पर है? रांची में है, बोकारो में है, आदित्यपुर में है और दुमका में है। ठीक है गाइस, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी हुंड्रू फॉल्स से कितनी ऊंचाई से गिरती है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 320 फीट ऊंचाई से गिरती है। अगर मीटर में हम बात कर लें तो याद रखिएगा 98 मीटर। अगर हम हुंड्रू फॉल्स की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले बात ये कि ये किस नदी पर है, तो स्वर्ण रेखा नदी पर, स्वर्ण रेखा नदी पर। ठीक है, कहाँ से निकलती है स्वर्ण रेखा नदी? तो नगड़ी रांची से निकलती है। ठीक है, याद रख लीजिएगा। उसके बाद अगर हम बात कर रहे हैं तो स्वर्ण रेखा नदी एकमात्र नदी है जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर बात करते हैं झारखंड की सबसे ऊंची जलप्रपात कौन सी है, तो याद रखिएगा ये बूढ़ा घाघ या लोध घाघ जलप्रपात इसी को कहा जाता है। कहाँ पर है? लातेहार में। कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो याद रखिएगा ये कोयल नदी के किनारे, उत्तरी कोयल नदी का एक सहायक नदी है गाइस, बूढ़ा घाघ नदी, उसी पर स्थित है कौन सा? तो बूढ़ा घाघ जलप्रपात, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या हो गया कि स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित हुंड्रू फॉल्स कितनी ऊंचाई से गिरती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 320 फीट के ऊंचाई से गिरती है, यानी कि अंठानवे मीटर के ऊंचाई से गिरती है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। हालांकि आपको कहीं कहीं 321 भी देखने को मिल सकता है, 322 भी देखने को मिल सकता है, लेकिन जो बोर्ड ने आंसर माना है वो 320 माना है। मैं ये आंसर ले रहा हूँ किसका, दारोगा के नए सेट से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। 2011 की जनगणना के अनुसार बोकारो जिले की लगभग आबादी क्या है, यानी कि इसका जनसंख्या क्या है? तो सेवन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि टोटल 20 लाख है लगभग अगर, अगर हम बात कर रहे हैं, लेकिन एग्जैक्ट अगर हम बात करें तो बीस लाख बासठ हज़ार तीन सौ तीस इसका पूरा जनसंख्या, इसकी टोटल आबादी है। ठीक है, अगर हम बोकारो जिला के बारे में बात करते हैं तो इससे रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन है सारे के सारे हम एक साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात ये कि बोकारो जिला कब बना था, तो याद रख सकते हैं एक अप्रैल 1991 यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे में बोकारो जिला बना था। अनुमंडल की संख्या कितनी है बोकारो जिला में, तो टोटल दो अनुमंडल है, एक तो चास आपको देखने को मिलेगा और दूसरा बोकारो है। ठीक है, प्रखंडों की संख्या की बात करें तो टोटल नौ प्रखंड है, राइट। अगर विधानसभा क्षेत्र की हम बात करते हैं तो टोटल विधानसभा क्षेत्र है चार। कौन कौन सा है? गोमिया है, बोकारो है, बेरमो है और चंदन क्यारी है। ये चार विधानसभा क्षेत्र हैं बोकारो जिला में।
उसके बाद बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल की। तो आपने नाम सुना होगा जवाहरलाल नेहरू पार्क, ये भी कहाँ पर है? तो बोकारो में है। इसके अलावा चंद्रपुरा पक्षी विहार भी है, तेनुघाट बांध भी है, मोहन आहूजा स्टेडियम भी कहाँ पर है? तो ये बोकारो में है। इसके अलावा आपने नाम सुना होगा दलाही कुंड का, ये भी बोकारो में स्थित है। कुछ महत्वपूर्ण मेला के बारे में अगर हम बात करना चाहें तो बेरमो का जो हथिया मेला है ये कहाँ पर लगता है? तो ये भी बोकारो में लगता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। कब लगता है? तो मकर संक्रांति के समय में लगता है, ठीक है। और बोकारो के जो लुगु बुरु हैं, आपने नाम सुना होगा ज़रूर, लुगु बुरु ये संथाल समुदाय के पिता कहे जाते हैं, ठीक है। और बोकारो में स्थित जो तेनुघाट डैम है वो देश का सबसे बड़ा अर्थेन डैम है। अर्थेन डैम, सबसे बड़ा अर्थेन डैम कौन सा है पूरे देश का, भारत का? तो याद रख सकते हैं ये तेनुघाट डैम है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं बोकारो लौह इस्पात संयंत्र के बारे में, क्योंकि यहाँ से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं। तो सबसे पहले बोकारो इस्पात संयंत्र की बात करते हैं। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1964 में इसकी स्थापना हुई थी। किसके सहायता से ये बना था? तो रूस के सहायता से बना था, रूस के सहायता से। किसके अधीन है? तो सेल के अधीन कार्यरत है, सेल के अधीन, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो उत्पादन कब शुरू हुआ था? तो याद रख सकते हैं यहाँ पे उत्पादन शुरू हुआ था 1972 में, ठीक है। और दूसरा महत्वपूर्ण लौह इस्पात उद्योग है पूरे झारखंड में, पहला आप जानते हैं टिस्को है, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1907 में, यानी कि 1907 में टिस्को की स्थापना हुई थी, जो कि पहला है। और दूसरा महत्वपूर्ण उद्योग कौन सा है? तो इस्पात उद्योग संयंत्र, जो कि बोकारो में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। उसके बाद बात करते हैं कि बोकारो में भी एग्जैक्ट स्थान पर कहाँ पर है, तो ये माराफारी नामक स्थान पर है, या फिर गरगा डैम बोल सकते हैं, या तेनुघाट के निकट स्थित है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं तो ये जो बोकारो स्टील प्लांट है वो भारत का स्वदेशी स्टील प्लांट है, पहली बात तो ये, और देश का चौथा सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र है, चौथा सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहला, दूसरा, तीसरा नंबर पे कौन है? तो पहला नंबर पे कौन सा है? तो आपको राउरकेला इस्पात संयंत्र देखने को मिलेगा, जो कि जर्मनी के सहायता से बना था, कई बार पूछा हुआ है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके बाद भिलाई इस्पात संयंत्र की बात करें तो ये रूस के सहायता से बना था, रूस के सहायता से। और तीसरा कौन सा है? तीसरा है दुर्गापुर इस्पात संयंत्र, जो कि ब्रिटेन के सहायता से बना था, इंग्लैंड के सहायता से बना था। और चौथा अपना हो जाएगा बोकारो, जो कि रूस के सहायता से कब बना था? 1964 में बना था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इस 2011 के जनगणना के अनुसार बोकारो जिले की लगभग आबादी क्या है? तो 20,62,330, यानी कि लगभग 20 लाख इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। So option number C is correct one. चलिए, सेशन पसंद आ रहा है तो एक बार लाइक कीजिएगा, और जो नए हैं एक बार फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की। पुरानी सिंहभूम से कितने ब्लॉक अलग करने के बाद पूर्वी सिंहभूम जिला का गठन किया गया है?
एट का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नौ ब्लॉक इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए बात आई है पूर्वी सिंहभूम की, तो पूर्वी सिंहभूम से रिलेटेड जितने भी इन्फॉर्मेशन हो सकते हैं सारे के सारे हम एक साथ डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि इसे ढाल राजाओं की भूमि कहा जाता है और अंग्रेजों का प्रवेश द्वार भी किसे कहा जाता है, तो पूर्वी सिंहभूम को कहा जाता है। इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि ये जिला कब बना था, तो याद रखिएगा सोलह जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को ये जिला बना था। अनुमंडल कितने हैं, अगर टोटल अनुमंडल की बात करें तो टोटल दो अनुमंडल हैं, एक ढालभूम है और दूसरा घाटशिला है। प्रखंड की अगर हम बात करते हैं तो टोटल ग्यारह प्रखंड है। विधानसभा क्षेत्र टोटल सिक्स है, ठीक है। लोकसभा संसदीय क्षेत्र की बात करें तो जमशेदपुर है। नदी की बात करते हैं कौन कौन सी नदी यहाँ से होकर गुजरती है, तो स्वर्ण रेखा नदी जिसके बारे में हमने बताया कि नगड़ी रांची से निकलती है, राइट, और स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ये कहाँ बहती है, तो स्वर्ण रेखा नदी ये पूर्वी सिंहभूम में भी बहती है। इसके अलावा खरकई नदी भी काफ़ी महत्वपूर्ण है पूर्वी सिंहभूम से। कुछ धार्मिक स्थान की बात करते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो रंकनी मंदिर है, चित्रेश्वर धाम है, हरीना मेला, भुवनेश्वरी मंदिर, ये सारे के सारे फेमस है पूर्वी सिंहभूम में। कुछ पर्यटन स्थल की और अगर हम बात कर लें तो आप याद रख सकते हैं दालमा वन्य जीव अभ्यारण्य यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, धारागिरी जलप्रपात इंपॉर्टेंट है, और टाटा स्टील जो जोलॉजिकल पार्क है ये भी कहाँ पर है, तो ये पूर्वी सिंहभूम में है, Tata steel zoological park. Dimna झील भी आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो पूर्वी सिंहभूम में देखने को मिलेगा डिमना झील। जुबली पार्क भी कहाँ पर है, जमशेदपुर में है। कीनन स्टेडियम आपको देखने को मिलेगा, कीनन स्टेडियम जमशेदपुर में है। हुडको झील भी कहाँ पर है, तो ये पूर्वी सिंहभूम में है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो राष्ट्रीय धातु कर्म प्रयोगशाला भी पूर्वी सिंहभूम में स्थित है, ठीक है। और आपने नाम सुना होगा ज़रूर जेवियर लेबर रिसर्च इंस्टीट्यूट का, जो कि जमशेदपुर में है, जिसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1949 में हुई थी। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ से याद रख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पुराने सिंहभूम से कितने ब्लॉक अलग करने के बाद पूर्वी सिंहभूम जिला का गठन किया गया था, तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नौ ब्लॉक से, सो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की, हरिहर धाम बगोदर झारखंड में किस जगह पर स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गिरिडीह जिला में स्थित है। अब बात करते हैं गिरिडीह जिला के बारे में, तो गिरिडीह जिला कब बना था, याद रखिएगा चार दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को ये जिला बना था। और गिरिडीह को क्या कहा जाता है, जैन तीर्थंकरों की निर्वाण भूमि का भी कहा जाता है। और यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रख सकते हैं पारसनाथ पहाड़ी काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले इसकी हाइट की बात करते हैं, तो इसकी हाइट क्या है, तो तेरह सौ पैंसठ मीटर इसकी हाइट है, मीटर में अगर हम बात कर रहे हैं। लेकिन अगर हम फीट में बात करें तो चौवालीस सौ अठहत्तर फीट इसकी ऊंचाई है, जो कि झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है। और दूसरी सबसे ऊंची चोटी हमने बताया था सरुआत की पहाड़ी है, जो कि गढ़वा में है, कितना है, अड़तीस सौ उन्नीस फीट है अगर हम फीट में बात कर रहे हैं, राइट। उसके बाद पारसनाथ पहाड़ी से और क्या याद रख सकते हैं, तो पारसनाथ पहाड़ी से आप याद रख सकते हैं कि यहाँ पर 24 में से 20 तीर्थंकरों ने निर्वाण प्राप्त किया है। और ये जो पारसनाथ पहाड़ी है वो समर्पित है तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ को, ठीक है, यानी कि किससे संबंधित है? तो तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ से संबंधित है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके बाद और भी हम गिरिडीह की बात करते हैं तो आप यहाँ से याद रख सकते हैं कि मधुबन यहाँ पर स्थित है, झारखंड धाम भी यहीं पर स्थित है गाइस गिरिडीह जिला में, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, यहाँ से कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है। तो झारखंड धाम और हरिहर धाम दोनों कहाँ पर है? तो गिरिडीह जिला में है। इसके अलावा कुछ और पर्यटन स्थल की हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको खंडोली डैम देखने को मिलेगा और खंडोली पहाड़ी भी यहाँ देखने को मिलेगा। इसके अलावा उसरी जलप्रपात भी कहाँ पर है? तो गिरिडीह जिला में है। उसके बाद बात करते हैं कि बाबूलाल मरांडी जो कि झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री थे, आपने नाम सुना है, और इनके वर्तमान जो निर्वाचन क्षेत्र है अभी कौन सा है? राजधनवार गिरिडीह है, राइट। अगर हम बात करते हैं कि गिरिडीह जिले में क्या-क्या पाया जाता है मुख्य रूप से, तो आप यहाँ से याद रख सकते हैं कि कोयला पाया जाता है, रूबी टाइप का अभ्रक पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है अभ्रक, ये कोडरमा हजारीबाग के अलावा गिरिडीह में भी पाया जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। कौन सा? तो रूबी टाइप का। इसके अलावा मानिकी के लिए भी काफ़ी प्रसिद्ध है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस। चलिए सरुआत पहाड़ी के बारे में हमने डिस्कस किया था कि सरुआत पहाड़ी एक्चुअली में है कहाँ पर, तो ये है गढ़वा में। और अगर प्रखंड पूछ ले तो याद रखिएगा भंडारिया प्रखंड में स्थित है। ऊंचाई हमने बात, बात की थी कितनी, अड़तीस सौ उन्नीस फीट, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि हरिहर धाम बगोदर झारखंड में किस जगह पर स्थित है, तो ये गिरिडीह जिला में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, गिरिडीह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। गुमला जिला झारखंड के किस हिस्से में स्थित है, इसका सही आंसर आपको बताना है। देखिए ऑप्शन नंबर ए है पूर्व पश्चिम भाग में, ऑप्शन नंबर बी है उत्तर पश्चिम भाग में, और ऑप्शन नंबर सी है उत्तर भाग में या दक्षिण पश्चिम भाग में। इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इस तरीके से आज का सेशन हमने कंप्लीट कर लिया है, धमाकेदार सेशन। आपको अगर सेशन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बिल्कुल सही समय पर मिलता रहेगा। खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है, जमीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी पूरा आसमान बाकी है। और आज का पहला क्वेश्चन है, हिंदू कैलेंडर के अनुसार कर्मा महोत्सव कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भादो माह में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब एग्जैक्ट हम बात करते हैं तो भादो महीने के शुक्ल पक्ष के एकादशी को मनाया जाता है ये कर्मा, राइट। अब देखिए दो कर्मा आपको कम से कम ध्यान रखना है, एक तो देश कर्मा होता है और दूसरा राजकर्मा होता है, ठीक है। अगर हम देश कर्मा की बात करते हैं तो इसकी पूजा कहाँ की जाती है, तो अखड़ा या अखाड़ा में की जाती है। और जो राजकर्मा है ये सेलिब्रेट कहाँ किया जाता है, तो अपने घर और आंगन में किया जाता है। इसके अलावा बात करते हैं तो कर्मा के जस्ट पहले कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, तो कदलेटा त्यौहार मनाया जाता है, कदलेटा त्यौहार। और ये क्यों मनाया जाता है, तो जो गांव में मेढक भूत होते हैं उसे शांत करने के लिए मनाया जाता है, ठीक है। अब झारखंड के और भी हम त्यौहार के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं सरहुल के बारे में।
और सरहुल झारखंड में जनजातियों का सबसे बड़ा पर्व माना जाता है और इसे अलग अलग जनजाति में अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे बात करेगा संथाल जनजाति में इसे बा पर्व के नाम से जाना जाता है। उरांव जनजाति की बात करते हैं तो इसे खद्दी या सद्दी के नाम से जाना जाता है। वहीं पे अगर हम खड़िया जनजाति की बात करते हैं तो इसे जंकोर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और ये जो सरहुल है गाइस, ये सरहुल फूलों का त्यौहार होता है और पाहन द्वारा जो सखुआ का फूल होता है ना, जिसे सर्रे भी कहा जाता है सखुआ के फूल को, तो उसको क्या किया जाता है, इसी की पूजा की जाती है। और इस अवसर पर क्या होता है कि चावल और मुर्गे का मांस मिलाकर एक प्रसाद तैयार किया जाता है, जिसका नाम क्या है, तो याद रखते हैं उसका नाम है सूड़ी, ठीक है। और इसे एक और नाम से जाना जाता है, वो नाम याद रखिएगा, टहरी के नाम से जाना जाता है, टहरी, राइट, याद रखिएगा टहरी। इसके अलावा और भी हम त्यौहार की बात करते हैं तो दूसरे नंबर पे हम ले लेते हैं मांडा त्यौहार। और मांडा त्यौहार के बारे में अगर हम बात करते हैं तो ये त्यौहार कब स्टार्ट होता है, तो याद रखिएगा बैसाख माह में ये अक्षय तृतीया को, अक्षय तृतीया को ये प्रारंभ होता है। और इसमें पूजा किसकी की जाती है, तो महादेव की पूजा की जाती है, राइट। अब देखिए यहाँ से मांडा से क्या पूछा जाता है, एक्चुअली यहाँ से पूछा जाता है कि इसमें जो पुरुष और जो महिलाएं होती हैं वो क्या-क्या इसको कहा जाता है, यानी कि व्रत को क्या कहा जाता है। तो पुरुष व्रती को कहा जाता है भगता, ठीक है, और महिला जो व्रती होती है उसे सुख्तैन कहा जाता है। याद रखिएगा ये कई बार पूछा हुआ है एग्जाम में, राइट, सुख्तैन कहा जाता है, ठीक है। इसके अलावा बात करिएगा तो जो भोक्ता है वो क्या करते हैं कि दहकते हुए अंगारों पर चलते हैं, ठीक है, और इसे कहा जाता है, याद रखिएगा, फूल खुंदी कहा जाता है। और ये कई बार एग्जाम में पूछा हुआ कि फूल खुंदी किसे कहते हैं, तो जो अंगारों पर चला जाता है उसे फूल खुंदी के नाम से जाना जाता है। और उसके बाद फिर क्या होता है कि जागरण की रात में जो भक्ता होते हैं वो करते क्या हैं कि हवन की जो अग्निशिखा है उसके ऊपर लटक जाते हैं, ठीक है, और लटका के उनको क्या किया जाता है, झुलाया जाता है, और उसे कहा जाता है धुआंसी, ठीक है, धुआंसी कहा जाता है। ये भी एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है। अगला त्यौहार लेते हैं, मकर संक्रांति में मनाया जाता है टूसू। अगर हम टूसू की बात करते हैं तो मकर संक्रांति में मनाया जाता है, पहले बात ये याद रख लीजिए। और इस अवसर पर लड़कियां क्या करती हैं कि लकड़ी या बांस का फ्रेम रंगीन कागज़ से सजाती हैं। तो कम से कम इतना याद रखिएगा टूसू पर्व से कि ये मनाया कब जाता है, तो मकर संक्रांति के समय में मनाया जाता है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बात करते हैं सोहराई की। अगर हम सोहराई की बात करते हैं तो ये दीपावली के दूसरे दिन मनाया जाता है और इसका जो संबंध है गाइस, संबंध पूछ लिया जाता है तो मवेशियों के धन से संबंधित है सोहराई त्यौहार।
उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं चांडी। ठीक है, अगर हम चांडी पर्व की बात करते हैं तो ये उरांव जनजाति के द्वारा माघ पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। माघ पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है और महिलाएँ जो होती हैं इसमें भाग नहीं लेते हैं। और एक चीज़ और यहाँ पर है कि जिस परिवार में कोई भी महिला सदस्य अगर गर्भवती होती हैं तो उस परिवार का कोई पुरुष सदस्य भी इस त्यौहार में भाग नहीं लेता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बात करते हैं वंदना पर्व की। अगर हम वंदना पर्व की बात करते हैं तो ये कार्तिक अमावस्या के दिन मनाया जाता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि जो पालतू जानवर हैं उसे कपड़ा और गहना से सजाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फिर बात करते हैं हम रोहिणी त्यौहार की। अगर रोहिणी त्यौहार की हम बात करें तो ये झारखंड राज्य के कैलेंडर का प्रथम त्यौहार माना जाता है। और और इस पर्व के द्वारा क्या होता है कि किसान क्या करते हैं कि अपने खेत में बीज बोने की परंपरा स्टार्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद एक और हम त्यौहार की बात करते हैं देसावली। अगर हम देसावली पर्व की बात करते हैं, देसावली और जनी शिकार दोनों याद रखिएगा, ये दोनों ही जो त्यौहार हैं ये बारह वर्ष में एक बार मनाए जाते हैं और ये कई बार एग्जाम में पूछा है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर क्या हो गया, यानी कि कर्मा महोत्सव कब मनाया जाता है, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भादो माह में मनाया जाता है। भादो माह में शुक्ल पक्ष के एकादशी को ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, किसके नेतृत्व में अठारह सौ चौहत्तर के खरवार आंदोलन ने जोर पकड़ा था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भागीरथ मांझी। अब देखिए, अगर भागीरथ मांझी के बारे में बात करते हैं तो ये गोड्डा जिले के तलडीहा गांव के रहने वाले थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर हम खरवार आंदोलन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ से दो चीज़ें आप याद रख सकते हैं कि खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था, तो भागीरथ मांझी ने किया था। कब हुआ था अगर पूछ लिया जाए तो अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी को हुआ था, ठीक है। अब बहुत सारे आंदोलन हुए हैं झारखंड में, तो सारे आंदोलन को हम एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहला आंदोलन का नाम आता है गाइस ढाल विद्रोह, ठीक है। अगर हम ढाल विद्रोह की बात करते हैं तो ये कब से कब तक हुआ था, तो सत्रह सौ सड़सठ से सतहत्तर तक चला था, यानी कि टोटल दस वर्षों तक ये चला था। इसमें नेतृत्वकर्ता कौन थे, तो याद रखिएगा जगन्नाथ ढाल इसके नेतृत्वकर्ता थे। दमन किसने किया था, तो दमन इसने इसमें दो लोगों ने किया था, याद रखिएगा लेफ्टिनेंट रूक और कैप्टन मार्गन ने किया था, ठीक है। ये ढाल विद्रोह हो गया पहला विद्रोह। उसके बाद हम दूसरा विद्रोह की बात करते हैं तो चुआर विद्रोह याद रखिएगा। और चुआर विद्रोह कब से कब तक हुआ था, तो ये हुआ था सत्रह सौ उनहत्तर से अठारह सौ पाँच, ठीक है, अठारह सौ पाँच। इसमें नेतृत्वकर्ता कौन थे, काफ़ी महत्वपूर्ण है इसमें, तो याद रखिएगा रघुनाथ महतो, श्याम गंचम, ठीक है। ये दो लोग मुख्य रूप से इसके नेतृत्वकर्ता थे। और अगर बात करते हैं दमन की, तो दमनकर्ता कौन थे? तो दो लोग इसमें दमनकर्ता मुख्य रूप से थे, एक लेफ्टिनेंट गुडियार और मेजर क्राफ्ट। ये दो लोग चुआर विद्रोह के नेतृत्वकर्ता नहीं बल्कि क्या थे, दमनकर्ता थे, ठीक है। अगर हम बात करते हैं चेरो विद्रोह की, तो चेरो विद्रोह कब से कब तक हुआ था? तो याद रखिएगा ये 1770 से 1818 ईस्वी तक चला था। अगर हम नेतृत्वकर्ता की बात करते हैं तो नेतृत्वकर्ता चित्रजीत राय, उसके बाद जयनाथ सिंह, राइट, और एक भोखन सिंह भी यहाँ पर नेतृत्व करता थे। दमन की अगर हम बात कर लेते हैं दमन की, तो दमन यहाँ पर जैकब कैमक ने किया था, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट विद्रोह हमारे पास है भोक्ता विद्रोह। अगर हम भोक्ता विद्रोह के बारे में बात करते हैं तो ये कब से कब तक चला था? सबसे पहले तो 1770 से 71 ईस्वी तक चला था। नेतृत्वकर्ता की अगर बात की जाए तो याद रखिएगा जयनाथ सिंह इसके नेतृत्वकर्ता थे। अगर हम दमनकर्ता के बारे में बात करते हैं तो दमनकर्ता यहाँ पर कैप्टन जैकब कैमक थे, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं घटवाल विद्रोह की। अगर हम घटवाल विद्रोह की बात करते हैं तो ये कब से कब तक चला था? सबसे पहले बात ये, तो ये चला था 1772 से 73, ठीक है। नेतृत्वकर्ता की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो जितने भी घटवाल सरदार हैं वो सारे के सारे नेतृत्वकर्ता थे। दमन अगर पूछ लिया जाए तो दमन जैकब कैमक था, राइट। उसके बाद बात करते हैं पहाड़िया विद्रोह के बारे में। पहाड़िया विद्रोह की अगर हम ईस्वी बात करते हैं तो सत्रह सौ सत्रह सौ बहत्तर से अस्सी ईस्वी तक चला था और दो लोगों का नाम प्रमुखता से यहाँ पर आता है। सबसे पहले जो पाकुड़ के महेशपुर की रानी थी, रानी सर्वेश्वरी, उन्होंने नेतृत्व किया था। इसके अलावा जगन्नाथ ने भी यहाँ पर नेतृत्व किया था। दमनकर्ता अगर आपसे पूछ लिया जाए तो दमनकर्ता याद रखिएगा क्लीवलैंड था, क्लीवलैंड, राइट। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं तिलका आंदोलन की। तिलका विद्रोह की अगर हम बात करते हैं तो ये कब से कब तक हुआ था? तो सत्रह सौ तिरासी से पचासी तक चला था, ठीक है। और इसमें नेतृत्वकर्ता कौन रहेंगे? तो तिलका मांझी इसमें नेतृत्वकर्ता थे। और अगर हम दमनकर्ता की बात करते हैं तो क्लीवलैंड और आयरकुट दोनों ही इसके दमनकर्ता थे। और एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि तिलका मांझी को फांसी कहाँ और कब दी गई थी? तो भागलपुर में एक बरगद के पेड़ पर लटका दिया गया था सत्रह सौ पचासी ईस्वी में, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट विद्रोह है हमारे पास तमाड़ विद्रोह। अगर हम तमाड़ विद्रोह की बात करते हैं तो ये कब से कब तक हुआ था? तो याद रखिएगा सत्रह सौ बिरासी से अठारह सौ सात ईस्वी तक चला था। नेतृत्वकर्ता अगर यहाँ पर पूछ लिया जाए तो विष्णु मानकी और मौजी मानकी यहाँ पर नेतृत्व करता थे। दमन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दमन करता इसमें कौन थे, तो याद रखिएगा इसमें कैप्टन बेन और लिमंड, लिमंड दो यहाँ पर क्या थे, दमन करता थे, ठीक है। उसके बाद हो विद्रोह की हम बात करते हैं। अगर हो विद्रोह की बात करें तो ये कब हुआ था, तो 1820 से 21 में हुआ था पोटो सरदारों के द्वारा, राइट। उसके बाद नेक्स्ट विद्रोह जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है वैसे, कोल विद्रोह। अगर हम कोल विद्रोह की बात करते हैं तो ये कब से कब तक चला था, 1831 से 1832 ईस्वी तक चला था, ठीक है। इसमें नेतृत्वकर्ता सिंगराई मानकी और सुरगा मुंडा, याद रखिएगा दोनों इंपॉर्टेंट हैं। वहीं पे अगर हम दमनकर्ता की बात करते हैं तो कैप्टन विल्किंसन दमनकर्ता थे। नेक्स्ट बात करते हैं भूमिज विद्रोह। अगर हम भूमिज विद्रोह के बारे में बात करें तो इसका सबसे पहले टाइम पीरियड की बात करते हैं तो 1832 से 33 में हुआ था। नेतृत्वकर्ता कई बार पूछा जाता है तो याद रखिएगा गंगा नारायण, इसीलिए इसे भूमिज विद्रोह को क्या कहा जाता है, गंगा नारायण का हंगामा भी कहा जाता है। अगर हम बात करते हैं दमनकर्ता तो दमनकर्ता कैप्टन विल्किंसन थे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं संथाल विद्रोह के बारे में। अगर हम संथाल विद्रोह की बात करते हैं तो ये कब से कब तक हुआ था गाइस, तो ये 1855 से 56 तक चला था, 56 तक, राइट। इसमें नेतृत्वकर्ता कौन थे, तो सिद्धू कान्हू चांद भैरव, लेकिन दो लोग मुख्य रूप से थे, सिद्धू कान्हू, जिसके अगर पूछा जाए कि इसमें दमनकर्ता कौन थे तो याद रखिएगा कैप्टन अलेक्जेंडर इसमें दमनकर्ता थे। अब नेक्स्ट बात करते हैं सफाहोड़ आंदोलन। अगर हम सफाहोड़ आंदोलन के बारे में बात करते हैं तो ये कब हुआ था, ईस्वी इसका बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो 1870 में हुआ था लाल हेम्ब्रम के द्वारा, ठीक है। अगर हम खरवार विद्रोह की बात करते हैं तो खरवार विद्रोह कब हुआ था, तो सत्रह सौ सॉरी अठारह सौ चौहत्तर को हुआ था। किसके द्वारा हुआ था, तो भागीरथ मांझी के द्वारा हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं ताना भगत आंदोलन की। अगर हम ताना भगत आंदोलन की बात करें तो ये कब हुआ था, इसका ईस्वी कई बार पूछ लिया जाता है, तो 1914 में हुआ था जतरा भगत के नेतृत्व में, जतरा भगत के नेतृत्व में। उसके बाद एक और आप बात कर लीजिए किसका, तो हरि बाबा आंदोलन। अगर हम हरि बाबा आंदोलन की बात करते हैं तो ये कब हुआ था, तो याद रखिएगा ये 1931 ईस्वी में हुआ था। हरि बाबा या दुक्का हो इनको कहा जाता है, तो दुक्का हो के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर क्या हो गया गाइस, किसके नेतृत्व में 1874 के खरवार आंदोलन ने जोर पकड़ा था, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि भागीरथ मांझी इसका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री।
अंग्रेजों से लड़ने वाले झारखंड के पहले संथाल नेता कौन थे? तो तीन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। तीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कौन थे? बाबा तिलका मांझी थे। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और अभी हमने बताया कि तिलका मांझी विद्रोह कब हुआ था, तो सत्रह सौ तिरासी से पचासी ईस्वी तक हुआ था, पचासी ईस्वी तक, ठीक है। और तिलका मांझी को फांसी कब दी गई थी? तब भी मैंने बताया था तुरंत थोड़ी देर पहले, सत्रह सौ पचासी को इनको फांसी दी गई थी, बरगद के पेड़ पर लटका कर दी गई थी, ठीक है। ये ईस्वी कई बार पूछा जाता है, सत्रह सौ पचासी को उनको फांसी दी गई थी, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हम बिरसा मुंडा के बारे में बात करें, ऑप्शन नंबर सी की बात करें, तो बिरसा मुंडा के बारे में आप ऑलरेडी जानते हैं कि इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो खूंटी के उली हातू गांव में हुआ था। कब हुआ था? तो पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर को इनका जन्म हुआ था, राइट। अगर मृत्यु पूछ ली जाए तो याद रखिएगा नौ जून, नौ जून उन्नीस सौ को, कहाँ पर? तो रांची में, रांची जेल में इनकी मृत्यु हो गई थी हैजे के कारण, काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा नेतृत्व किसका किया था इन्होंने? तो मुंडा उलगुलान का नेतृत्व किया था। कब हुआ था ये विद्रोह? तो अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ ईस्वी तक चला था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और भूमिज विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो गंगा नारायण थे। इसके बारे में भी हमने बताया भूमिज विद्रोह हुआ कब था, तभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था कि अठारह सौ बत्तीस से तैंतीस में हुआ था। और इसमें जो दमन करता थे वो कौन थे? तो कैप्टन विल्किंसन थे, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। फोर नंबर क्वेश्चन है कि झारखंड के किस नदी को देव नदी कहा जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सभी जानते हैं ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दामोदर नदी को क्या कहा जाता है? देव नदी या बंगाल के शोक के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं, स्वर्ण रेखा नदी की बात करते हैं, तो ये निकलती कहाँ से है? तो रांची के नगड़ी से निकलती है। टोटल डिस्टेंस कितना कवर करती है? तो याद रखिएगा चार सौ सत्तर किलोमीटर, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं तो स्वर्ण रेखा नदी एकमात्र ऐसी नदी है जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बात करते हैं कि इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं, तो याद रख सकते हैं काकरो नदी, कांची, खरकई, जोमारू, राढ़ू और संजय नदी, ये सारी की सारी नदियाँ सहायक नदियाँ हैं स्वर्ण नदी के, ठीक है। उसके बाद स्वर्ण रेखा नदी पर ही है हुंडरू फॉल। हुंडरू फॉल है, याद रखिएगा, जिसकी ऊंचाई आपको तीन सौ बीस फीट देखने को मिलेगा, तीन सौ बीस फीट। और अगर मीटर में बात करते हैं तो अट्ठानवे मीटर। ये दो चीज़ यहाँ से आप याद रख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम दामोदर नदी की बात करते हैं तो इसका उद्गम कहाँ से है गाइस? तो चूल्हा पानी टोरी लातेहार से इसका क्या है, उद्गम है, याद रखिएगा। इसके अलावा बात करते हैं तो इसकी टोटल डिस्टेंस कितनी है, तो झारखंड में टोटल डिस्टेंस है दो सौ नब्बे किलोमीटर। लेकिन पूरा अगर हम बात करते हैं अपवाह क्षेत्र की तो इसका टोटल कितना है, तो दो सौ किलोमीटर है। दामोदर नदी के अगर अपवाह क्षेत्र की बात कर ली जाए तो 12,800 किलोमीटर स्क्वायर है। अपवाह क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं। इसके अलावा अगर सहायक नदी की बात करते हैं तो सहायक नदी कौन-कौन सी है? सहायक नदी आपको देखने को मिलेगा बराकर नदी, बोकारो नदी, कोनार, फिर जमुनिया और कतरी नदी। ये सारे के सारे दामोदर नदी के सहायक नदियां हैं। इसके अलावा दामोदर नदी को देव नदी के नाम से और बंगाल का शोक कहा जाता है और झारखंड के सर्वाधिक प्रदूषित नदी है और सबसे लंबी नदी है और सबसे चौड़ी नदी भी है। मुहाना अगर पूछ लिया जाए तो हुगली नदी इसका मुहाना है, राइट। चलिए उसके बाद अगर हम बात करते हैं मयूराक्षी नदी की, तो मयूराक्षी कहाँ से निकलती है? मयूराक्षी नदी तो सबसे पहले टोटल डिस्टेंस कवर करती है कितना? 250 किलोमीटर। ये निकलती कहाँ से है? तो देवघर के त्रिकुट पहाड़ी से निकलती है, त्रिकुट पहाड़ी से। सहायक नदी की अगर हम बात कर लेते हैं तो सहायक नदी कौन कौन सा है? तो एक धोबाई नदी है, टिपरा नदी है और भामरी नदी है, ठीक है। अपवाह क्षेत्र कौन कौन से जिला में है इसका? तो आपको देखने को मिलेगा एक तो दुमका में है, साहेबगंज, गोड्डा और देवघर में देखने को मिलेगा। और मयूराक्षी नदी जिसे मोर नदी के नाम से जाना जाता है, एकमात्र ऐसी नदी है जो कि नौका गम्य के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, ठीक है। मयूराक्षी नदी त्रिकुट पहाड़ी से निकलती है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ब्राह्मणी नदी की, तो ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है गाइस? तो ये कहाँ से? दुधवा पहाड़ी दुमका से निकलती है। अगर इसके हम सहायक नदी की बात करते हैं तो गुमरो और एरो, गुमरो और एरो इसकी दो सहायक नदियां हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। उसके बाद और भी अगर हम नदी की बात करते हैं तो बराकर नदी की अगर हम बात कर लेते हैं तो पदमा हजारीबाग में ये छोटा नागपुर के पठार से निकलता है और डिस्टेंस कितना कवर करता है तो याद रखिएगा 225 किलोमीटर, ठीक है। वहीं पे अगर हम अजय नदी की बात कर लें, अजय नदी की बात कर लें तो अजय नदी कहाँ से निकलती है? तो मुंगेर बिहार से निकलती है। इसके सहायक नदी की अगर हम बात करते हैं तो सहायक नदी याद रखिएगा कम से कम दो, ठीक है, एक तो पथरो और एक जयंती, इसकी दो सहायक नदियां हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। उसके बाद और भी नदी की बात करते हैं, जैसे गुमानी नदी का आपने नाम सुना होगा, ये कहाँ से निकलती है? तो राजमहल पहाड़ी से निकलती है। उसके बाद हम बात करते हैं बसलोई नदी की, तो बसलोई नदी की अगर बात कर ली जाए तो बांस पहाड़ी गोड्डा से इसका उद्गम है। अगर इसका मुहाना की बात करें तो गंगा नदी इसका मुहाना है, ठीक है। आगे और भी बात करते हैं दक्षिणी कोयल नदी की, तो दक्षिणी कोयल नदी कहाँ से निकलती है? नगड़ी रांची, जहाँ से स्वर्ण रेखा निक-, नदी निकलती है। अगर इसकी हम बात करते हैं टोटल डिस्टेंस की तो 470 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करती है। और सहायक नदी की बात करते हैं तो मुख्य सहायक नदी है दक्षिणी कोयल की कारो नदी, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से याद रखिएगा कि शंख नदी से मिलकर ये ओडिशा में ब्राह्मणी नदी के नाम से जानी जाती है, ब्राह्मणी नदी के नाम से, ठीक है, जिसके बारे में हमने बताया कि उधवा दुधवा पहाड़ी दुमका से निकलती है।
इसके अलावा बात करते हैं शंख नदी की। अगर हम शंख नदी की बात करते हैं तो शंख नदी कहाँ से निकलती है, ठीक है, तो शंख नदी निकलती है गुमला के चैनपुर से, ठीक है, चैनपुर के गुमला से निकलती है। और कितना किलोमीटर डिस्टेंस ये कवर करती है, तो 240 किलोमीटर ये डिस्टेंस कवर करती है। मुहाना कहाँ हो जाएगा, तो दक्षिणी कोयल इसका मुहाना हो जाएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। कुछ उपनाम की बात करते हैं तो उपनाम से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे पुनपुन नदी का आपने नाम सुना होगा, जिसका हजारीबाग के पठार से उद्गम है गाइस, ठीक है। तो पुनपुन नदी को किस नाम से जाना जाता है, तो कीकट के नाम से जाना जाता है और बामागधि के नाम से जाना जाता है, दो नामों से जाना जाता है उपनाम की अगर हम बात कर रहे हैं। वहीं पे अगर हम सकरी नदी की बात करते हैं तो सकरी नदी का उपनाम क्या है, तो सुमागधि। और उसके बाद फाल्गु नदी के बारे में हम अगर बात करते हैं तो अंतः सलीला के नाम से जाना जाता है, ठीक है। वहीं पे अगर हम दामोदर नदी की बात करते हैं तो दो उपनाम से इसको जाना जाता है, याद रखिएगा, एक तो देव नदी के नाम से और दूसरा बंगाल का शोक कहा जाता है। मयूराक्षी नदी के बारे में शुरुआत में ही हमने बताया था कि मयूराक्षी नदी को क्या कहा जाता है, तो मोर नदी के नाम से भी जाना जाता है, जो कि नौकागम्य के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। निकलती कहाँ से? त्रिकुट पहाड़ी देवघर से निकलती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव की, जनी शिकार त्यौहार कितने वर्षों के अंतराल में मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 12 वर्ष के अंतराल में मनाया जाता है। और हमने बताया था कि एक देसावली और जो जनी शिकार है दोनों ही त्यौहार 12 वर्ष के अंतराल में मनाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, मांडा या मंडा एक अहम त्यौहार है जिसे निम्नांकित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो किस राज्य में मनाया जाता है? कुछ देर पहले ही हमने डिस्कस किया था कि ये झारखंड राज्य में मनाया जाता है। और फिर से दोबारा से अगर हम डिस्कस करना चाहें तो आप यहाँ से कम से कम ये याद रख सकते हैं कि ये प्रारंभ कब होता है, तो वैशाख माह में अक्षय तृतीया को ये प्रारंभ होता है। और इसमें किसकी पूजा की जाती है, तो महादेव की पूजा की जाती है। और इसमें हमने बताया था कि जो पुरुष व्रती हैं उसे भगता कहा जाता है और जो महिला व्रती होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है, तो सोख्ताइन कहा जाता है। और हमने बताया था अभी थोड़ी देर पहले ही कि जो धधकते अंगारों पर चलते हैं उसे क्या कहा जाता है, तो फूल खुंदी कहा जाता है। और हवन के जो शिखा पर उनको ऊपर लटकाया जाता है उसे क्या कहा जाता है, तो हमने बताया था कि धुआंसी कहा जाता है, याद रखिएगा धुआंसी कहा जाता है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या हो गया गाइस, मंडा एक अहम त्यौहार है जिसे किस राज्य में मनाया जाता है, तो बिल्कुल इसका सही आंसर हो जाएगा झारखंड में मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी। कब मनाया जाता है, तो वैशाख माह के अक्षय तृतीया को मनाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की।
सेवन नंबर क्वेश्चन है कि झारखंड में स्लैश तथा बर्न कृषि किस नाम से जाना जाता है? तो सेवन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि करुआ के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। एट नंबर क्वेश्चन है कि जादूगोड़ा यूरेनियम खदान झारखंड के निम्नलिखित में से कौन से जिले में स्थित है? तो आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पूर्वी सिंहभूम जिला में स्थित है। कुछ खनिज के बारे में अगर हम डिस्कस कर लें तो सबसे पहले हम लौह अयस्क के बारे में बात करते हैं, आयरन ओर के बारे में बात करते हैं। तो आप जानते हैं कि आयरन की अगर हम बात करते हैं तो उत्पादन के दृष्टि से पूरे भारत में ये तीसरे स्थान पर है और भंडारण की बात करते हैं तो दूसरे स्थान पर है अगर हम लोहे के उत्पादन की बात कर रहे हैं, लौह अयस्क के उत्पादन की बात कर रहे हैं। और कहाँ कहाँ पर ये पाया जाता है एक्चुअली, तो आपको देखने को मिलेगा नोवा मुंडी, उसके बाद गुआ देखने को मिलेगा, है ना, उसके बाद पंसीरा बोरू, बादम पहाड़, उसके बाद कीरूबुरू, सिंहबुरू, चेरिया, उसके बाद विजय घाट कुरी में भी आपको लौह अयस्क बहुतायत मात्रा में देखने को मिलेगा। ठीक है, और आप ज़रूर जानते होंगे कि जो नोवा मुंडी का खान है वो एशिया की सबसे बड़ी खान है। याद रखिएगा, सबसे बड़ी लोहे की खान कहाँ पर है, तो नोवा मुंडी की खान काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर हम मैंगनीज की बात करते हैं तो ये पश्चिमी सिंहभूम और पूर्वी सिंहभूम में बहुतायत मात्रा में पाए जाते हैं, पश्चिमी और पूर्वी सिंहभूम में। ठीक है, अगर हम तांबा की बात कर लें, अगर हम तांबा की बात कर लें तो तांबा उत्पादन की दृष्टि से तीसरे स्थान पर, उत्पादन की दृष्टि से अगर हम बात कर रहे हैं तो ये कहाँ कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, तो एक घाटशिला में आपको देखने को मिलेगा, उसके बाद राखा में देखने को मिलेगा, राखा, उसके बाद आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो मूसाबनी में, बसीडीह में, धोबानी में देखने को मिलेगा, सरायकेला में और बहरागोड़ा में भी आपको तांबा देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर हम बॉक्साइट की बात कर लेते हैं तो बॉक्साइट सबसे ज़्यादा आपको कहाँ देखने को मिलेगा, लोहरदगा में देखने को मिलेगा, हालांकि रांची और पलामू में भी कुछ कुछ देखने को मिल जाएगा। बॉक्साइट के उत्पादन के दृष्टि से ये तीसरे स्थान पर है, ठीक है, पूरे भारत में। और भंडारण की दृष्टि से सब बात करते हैं तो सेवन्थ पोजीशन पे है, ये कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है। अगर हम आगे बात करते हैं क्रोमाइट, क्रोमाइट की अगर हम बात कर लें तो ये सिंहभूम के जोजो हातू और सरायकेला वाले क्षेत्र में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, क्रोमाइट। अगर हम टंगस्टन की बात कर लेते हैं तो टंगस्टन आपको सिंहभूम के जो काली माटी है और हजारीबाग में आपको ज़्यादातर टंगस्टन देखने को मिल जाएगा। अगर हम सोना की बात करते हैं, गोल्ड की बात करते हैं तो गोल्ड आपको सिंहभूम के जो स्वर्ण रेखा घाटी क्षेत्र है वहाँ देखने को मिल जाएगा और रांची के दामोदर क्षेत्र में भी सोना आपको देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर हम अबरक की बात कर लेते हैं, माइका की बात कर लेते हैं तो माइका राजधानी कौन सा है, तो माइका राजधानी कोडरमा को कहा जाता है। अब देखिए माइका ज़्यादातर आपको कोडरमा में मिलता है, उसके बाद आपको हजारीबाग में भी देखने को मिलेगा और कुछ गिरिडीह में भी आपको देखने को मिल जाएगा। और जो झारखंड में पाया जाता है अभ्रक, उसमें से सबसे ज़्यादा जो वाइट अभ्रक पाया जाता है जिसे रूबी अभ्रक के नाम से भी जानते हैं, रूबी टाइप का अभ्रक झारखंड में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर हम ग्रेफाइट की बात कर लेते हैं तो ग्रेफाइट आपको कहाँ देखने को मिलेगा? सबसे ज़्यादा आपको पलामू में देखने को मिलेगा। और प्रमुख खान इसके कौन-कौन से हैं तो याद रखिएगा, एक तो बारामार है, उसके बाद कोजरूम है और एक और है गाइस याद रखिएगा बारेसनर। ये तीन हैं जो प्रमुख खदान हैं ग्रेफाइट के, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर की हम बात कर लें तो जादूगोड़ा यूरेनियम खदान के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि पूर्वी सिंहभूम इसका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। नाइन नंबर क्वेश्चन है, रामगढ़ कांग्रेस अधिवेशन कब आयोजित किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 1940 में आयोजित किया गया था। और 1940 में भी कब, तो याद रखिएगा 19 से 20 मार्च याद रख सकते हैं। इसके अलावा और भी इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ से याद रख सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो यही याद रखिए कि 19 से 20 मार्च तक ये चला था 1940 ईस्वी में, और ये कौन से क्रम का था, तो ये तिरपनवां अधिवेशन था, ठीक है, तिरपनवां अधिवेशन था। ये कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है, तो यहाँ से कम से कम आप ये याद रख सकते हैं। अध्यक्षता किसने की थी, तो यहाँ पर याद रखिएगा अबुल कलाम आज़ाद ने इसकी अध्यक्षता की थी। स्वागत समिति के अध्यक्ष कौन बनाए गए थे, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्वागत समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे, काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा बात करते हैं तो हुआ क्या था कि सुभाष चंद्र बोस ने अखिल भारतीय समझौते सम्मेलन का आयोजन किया था, जिसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ था गाइस कि 1939 में क्या हुआ कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी, ठीक है। इसके अलावा और भी याद रखना चाहें यहाँ से तो आपने एम एन रॉय का नाम सुना होगा, तो एम एन रॉय ने क्या किया था कि रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना की थी, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं तो इस अधिवेशन के दौरान जो महात्मा गांधी हैं, महात्मा गांधी वो कब, तो याद रखिएगा 19 मार्च, 19 मार्च 1940 ईस्वी को इन्होंने रामगढ़ में क्या किया था कि खादी ग्रामोदय प्रारंभ किया था। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। कौन सा अधिवेशन था, तो तिरपनवां अधिवेशन था। ये बहुत ही ज़बरदस्त पूछा जाता है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर क्या हो गया, रामगढ़ अधिवेशन कब आयोजित किया गया था, तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर है, यानी कि 1940 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। टेन नंबर क्वेश्चन है, झारखंड में सर्वाधिक सिंचाई तालाब से किस जिले में होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन नंबर ए, यानी कि देवघर में सर्वाधिक तालाब से सिंचाई होती है। अब देखिए हम सिंचाई की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं देखिए कुआं की। तो कुआं की अगर हम बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा गुमला और गिरिडीह में होता है। गुमला और गिरिडीह में कुएं से सिंचाई सबसे ज़्यादा होता है, सर्वाधिक होता है। प्रतिशत के हिसाब से बात करेगा तो 29.38% जो सिंचाई है वो कुएं से होती है झारखंड में, ठीक है। इसके अलावा और भी बात करिएगा, जैसे तालाब की अगर हम बात कर लेते हैं तो तालाब में सबसे शीर्ष पर कौन है, तो ये देवघर है। तालाब में सबसे ज़्यादा सिंचाई कहाँ पर, तो देवघर ज़िले में होती है। अगर हम परसेंटेज की बात करते हैं तो कितना परसेंट, तो 19.07%, राइट। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि नहर से, ठीक है। अगर हम नहर से बात करते हैं तो नहर में सबसे ज़्यादा सिंहभूम में आपको देखने को मिलेगा, सिंहभूम और सरायकेला वाला क्षेत्र में, राइट। और ये कितना प्रतिशत अगर बात कर लेते हैं तो याद रखिएगा 17.53%, ठीक है। वहीं पे अगर हम नलकूप की बात कर लेते हैं, नलकूप की, तो नलकूप से आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर, तो लोहरदगा में आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगा नलकूप से, ठीक है। प्रतिशत के हिसाब से बात करेगा तो 8.28% यहाँ पर जो सिंचाई होती है वो नलकूप से होती है लोहरदगा में, याद रखिएगा। देखिए सारी चीज़ों को याद रखने के लिए एक छोटा सा ट्रिक आप देख सकते हैं। जैसे मान के चलिए कि ये एक क्या है, कुआं है, ठीक है, ये एक कुआं है। अगर इस कुएं में कोई गिरेगा, अगर कोई गिरेगा तो क्या हो जाएगा, गुम हो जाएगा। अगर कोई गिरेगा तो क्या हो जाएगा, गुम हो जाएगा। यानी कि इस कुएं में जो भी गिरेगा वो गुम हो जाएगा। मतलब क्या हुआ कि जी से गुमला और जी से गिरिडीह। तो कुएं से आप याद रख सकते हैं कि दो ज़िले में सबसे ज़्यादा सिंचाई कहाँ कहाँ, तो गुमला और गिरिडीह में, आप इतना याद रख सकते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं कि तालाब से सबसे ज़्यादा कहाँ पर होगा, तालाब से। तो तालाब से देखिए आप कैसे याद रखना चाहेंगे, तो तालाब के किनारे कौन सा पूजा होता है गाइस, तो छठ पूजा आप जानते हैं ना, छठ पूजा होता है। अब जब भी हम पूजा की बात कर रहे हैं, मंदिर का बात कर रहे हैं, तो तुरंत दिमाग में क्या आता है, देवघर तुरंत दिमाग में आता है। तो देवघर बात तुरंत में आ रहा है तो तालाब से रिलेटेड कौन सा हो जाएगा, ये देवघर हो जाएगा। तालाब से तुरंत आपके माइंड में आना चाहिए छठ, छठ से आपके दिमाग में आना चाहिए पूजा, और पूजा से मंदिर वगैरह, और मंदिर ज़्यादातर आपको देवघर में देखने को मिलेगा। तो इस हिसाब से आप कह सकते हैं कि तालाब में सबसे ज़्यादा सिंचाई कहाँ पर होती है तालाब से, तो देवघर में होती है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर आप नलकूप की बात करिएगा तो हम नलकूप के बारे में अगर आपसे बात करना चाहें तो आप जानते हैं कि नलकूप, नलकूप अगर ये नल है गाइस, अगर ये नल है तो आप देखिए क्या कि ये जो नल बना होता है ये लोहे का बना होता है, बना होता है ये नहीं, बिल्कुल लोहे का नलकूप बना होता है। तो आप देख सकते हैं कि लोहे, लोहा, लोहा आ रहा है, लोहा से क्या हो जाएगा, लोहरदगा हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, बिल्कुल लोहरदगा हो जाएगा, ठीक है, लोहरदगा हो जाएगा। तो लोहरदगा किससे हो जाएगा, नलकूप से हो जाएगा। तो आप ऐसे कोरिलेट करके चीज़ों को याद कर सकते हैं। और नहर से आप डायरेक्ट याद रख लीजिए कि सिंहभूम और सरायकेला वाले क्षेत्र में होता है, ठीक है गाइस। इस तरीके से टेन नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया कि सर्वाधिक सिंचाई तालाब से कहाँ पर होगी, तो तालाब तुरंत दिमाग में आना चाहिए छठ, छठ से आना चाहिए मंदिर, मंदिर मतलब पूजा, तो कहाँ से संबंधित हो सकता है, ऑप्शन नंबर ए देवघर, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। So option number A is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की।
जपला निम्नलिखित में से किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? इसका सही आंसर आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में देना है। इसका सही आंसर बताइए क्या होगा, सीमेंट के लिए, लौह एवं इस्पात उद्योग के लिए, कोयला के लिए या बॉक्साइट के लिए। चारों में से एक करेक्ट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। इस तरीके से आज का सेशन हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बिल्कुल सही समय पर मिलता रहेगा। Thank you so much. जय हिंद।